गुड इवनिंग, नमस्कार, सभी का स्वागत है इस सेशन में और मैं आपके लिए लेके आ गया हूं weekly current affairs for February second week के current affairs. और यहाँ पे हम जिन current affairs की बात करेंगे वो बैंक और एसएससी, बैंक और एसएससी के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। सो अगर हम बात करें फटाफट तो आज आप मेरे सेशन के साथ जुड़ जाइए, जितने ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़ सकते हैं सेशन में, आप सभी का स्वागत है। फटाफट चैट बॉक्स में आप अपना चैट, यहाँ पे तीन लोग आ चुके हैं, तान्या मैम आ चुकी हैं, पाखी मैम आ चुकी हैं और एक और मैम है, उनका नाम क्या है, ठीक है सेंटी, ठीक सेंटी करके है, मुझे दिखाई नहीं दे रहा क्योंकि इस पे स्क्रीन पे कुछ लगा हुआ है। सो, आप सभी का स्वागत है मेरे सेशन में और हम अपने सेशन को आगे बढ़ा रहे हैं। देश का सबसे बड़ा लर्निंग प्लेटफॉर्म है, जो लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म वो है अनअकैडमी। अनअकैडमी के साथ आप जुड़ जाइए और जुड़ने के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस आपको मिलेगी, कुछ नहीं करना है, सिंपल बस अनअकैडमी लर्निंग ऐप को इंस्टॉल करना है आपको इस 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 सेशन के लिए। और सचिन गंगवार सर आ गए हैं और इन्होंने लिखा हेलो हेलो, आपका स्वागत है सर, आपका स्वागत है सचिन सर, welcome. तो अगर आप हमारे प्लस सब्सक्रिप्शन पे प्लस में जाना चाहते हैं, प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो आप मेरा कोड यूज कर सकते हैं और मेरा कोड है ए आर एस फिफ्टी, ठीक है। सो इसके साथ अब हम लोग अपनी क्लास शुरू करेंगे और पहला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, थोड़ा सा रैपिड फायर होगा, फटाफट आंसर देंगे हम लोग, फटाफट बात करेंगे, आप भी अपने चैट लिखते रहिएगा। सो ज्यादा से ज्यादा लोग फटाफट आते जाइए। पहला क्वेश्चन ये रहा, भारत का कौन सा राज्य ई कैबिनेट को लागू करने वाला पहला राज्य बना है? Which state of India become the first state to implement e cabinet? Madhya Pradesh, Himachal Pradesh, Uttar Pradesh, none of these. फटाफट Deepika Patel ma'am, Deepika Patel ma'am, hi hi, welcome welcome welcome, good evening good evening good evening. क्या नाम है, मीना मिसिका शर्मा जी, आपको भी गुड इवनिंग। और Deepika hello sir, hello ma'am, hello hello hello, ठीक है, आप सभी का how are you sir? I am fine, I am fine. Now my first question आ चुका है, मेरा पहला क्वेश्चन आ चुका है, भारत का कौन सा राज्य ई कैबिनेट, बी आंसर दे दिया हिमाचल प्रदेश, किसने बी आंसर आ गया है। और अगर बात करें मौसमी मैम ने आंसर दे दिया है, प्रियंका मैम ने आंसर दे दिया है मध्य प्रदेश। सो पहला राज्य जिसने ई कैबिनेट को इंट्रोड्यूस किया उसका नाम है Himachal Pradesh is the right answer. Well done, बहुत बढ़िया, मार्वलस परफॉर्मेंस। हिमाचल प्रदेश राज्य ई कैबिनेट को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। अगर हम हिमाचल प्रदेश की बात करें तो यहाँ के मुख्यमंत्री का नाम है जयराम ठाकुर और राज्यपाल का नाम है बंडारू दत्तात्रेय, ठीक है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, फटाफट आंसर देंगे, देखते हैं क्या आंसर आता है सेकंड क्वेश्चन का। इस राज्य में, in which state was the Chah Udyan Dhan award fair organised, ठीक है। सो चाह उद्यान धन पुरस्कार मेले का आयोजन किस राज्य में किया गया है? बहुत सारे लोग जुड़ गए हैं, वेल डन, बहुत सारे लोग जुड़ गए हैं और मैं आप सभी का इस्तकबाल करता हूं, स्वागत करता हूं अपने सेशन में। सो फटाफट आंसर देंगे, क्या आंसर होगा, किस राज्य में चाह Jairam Thakur, yes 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 Priya Kumari ma'am, Jairam Thakur is the right answer. तो किस राज्य में चाह बगीचा धन पुरस्कार मेले का आयोजन किया गया है? नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया और इसका आंसर भी देना शुरू कर दिया लोगों ने। इसका आंसर दे दिया है असम, असम, असम आंसर दे दिया है। और संग, संजीत, संजीत सर ने एमपी पिछले वाले क्वेश्चन का आंसर दिया था, कोई बात नहीं। सूर्या मंगलम ए आंसर दे दिया है Assam, well done well done. ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करते जाइए। इंडियन रेलवे जय राम ठाकुर, ठीक है, वो पहले वाले का था। और संजीत ढांगी सर ने भी असम दे दिया, तो मैक्सिमम लोग जा रहे हैं असम के साथ। किसके साथ? असम के साथ जा रहा है और Assam is the right answer, Assam बिल्कुल सही आंसर है। निर्मला सीतारमण ने असम राज्य में गुवाहाटी में चाह बगीचा धन पुरस्कार मेले के तीसरे संस्करण की शुरुआत की थी और यहां पे 7.5 लाख लोगों को 3000 रुपए वित्तीय सहायता देने की घोषणा की गई है। असम के मुख्यमंत्री की अगर हम बात करें तो सर्बानंद सोनोवाल और राज्यपाल प्रोफेसर जगदीश मुखी हैं। राज्यपाल कौन है? प्रोफेसर जगदीश मुखी हैं। सो फटाफट ज्यादा से ज्यादा लोगों को बेटा शेयर कर दो, ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोड़ लो, तभी मजा आएगा सेशन में, ठीक है। सो आप सभी का रोशन कुमार मिश्रा आपका भी स्वागत है। एसएससी, एसएससी और बैंक दोनों के लिए इंपॉर्टेंट current affairs है, इजी है, February का है, ठीक है। और हर वीकेंड पे मैं आपके लिए लेके आऊंगा वीकली स्पेशल current affairs, आसान तरीके से होगा, आसान भाषा में होगा और उससे जुड़ी खबरें भी मैं आपको बताता जाऊंगा। क्वेश्चन नंबर 3 आपके सामने ये रहा। इस राज्य ने 500 इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग पॉइंट लगाने की स्थापना की घोषणा की है? So which state announce the establishment of 500 electric vehicle charging points? Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Gujarat और दिल्ली। क्या आंसर होगा देखते हैं, फटाफट आंसर दीजिए भाई, फटाफट आंसर दीजिए। किस राज्य ने, किस राज्य ने 500 इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग पॉइंट स्थापित करने की घोषणा की है? फटाफट देखते हैं क्या आंसर आता है, फटाफट देखते हैं क्या आंसर आता है। मध्य प्रदेश आंसर होगा या छत्तीसगढ़ होगा या गुजरात होगा या दिल्ली होगा, देखते हैं क्या आंसर आता है, फटाफट देखते जाइए क्या आंसर है। तो अगर हम बात करें जो 500 इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग पॉइंट लगाने की बात की है वो किसने की है? वो दिल्ली ने की है। किसने की है? दिल्ली गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है कि हम 500 क्या लगाएंगे, व्हीकल क्या लगा देंगे, व्हीकल जो चार्जिंग पॉइंट है उसको लगा देंगे। अभी आपने हाल ही में देखा होगा एक व्यक्ति का नाम दिल्ली, बिल्कुल सही है, अभिषेक सिंह सर ने भी आंसर डी दे दिया है दिल्ली, और मिसिका शर्मा मैम ने डी आंसर दे दिया है, शिवाजी यादव जी ने भी डी आंसर दे दिया है, संजीत डांगी सर ने भी दिल्ली आंसर दे दिया है। तो सभी लोगों का आंसर सही है, बस शेयर मारते जाओ और लाइक करते जाओ। इंडियन रेलवे ने भी दिल्ली के आगे टिक लगा के कह दिया है, बहुत बढ़िया। सीएम अरविंद केजरीवाल है, बहुत सही। That is the spirit of the session. यहां पे ये बात समझ में आ रही है कि इससे जुड़ी एक और खबर अगर बात करें तो जो दिल्ली के जो मुख्यमंत्री साहब हैं, इन्होंने अभी हाल ही में, जिनका नाम अरविंद केजरीवाल है, इन्होंने हाल ही में स्विच दिल्ली प्रोग्राम लॉन्च किया और इन्होंने अनाउंसमेंट किया था उसके पहले कि अगले साल से सरकारी जितनी भी गाड़ी खरीद जाएंगी वो इलेक्ट्रिक खरीद जाएंगी और इलेक्ट्रिक गाड़ियों पे सब्सिडी भी दी जा रही है। कहां पे? दिल्ली में सब्सिडी दी जा रही है। सी प्लेन।
Okay, sea plane, इसको मैं समझ नहीं पाया हूं, इसको समझाइए संजीत ढांगी जी। दिल्ली के मुख्यमंत्री सबको पता है अरविंद केजरीवाल है, उप मुख्यमंत्री और शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया है, और दिल्ली के जो गवर्नर है उपराज्यपाल उनका नाम है अनिल बैजल। मनीष सिसोदिया को महात्मा गांधी पुरस्कार भी दिया गया है दिल्ली से ही। किस क्षेत्र में दिया गया है फटाफट बताइए। शिक्षा के क्षेत्र में सुधार के लिए कौन सा? यस, केजरीवाल स्वच्छ दिल्ली, switch Delhi, switch Delhi programme launch किया है किसने? इन्हीं ने किया है, अरविंद केजरीवाल ने। ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। प्रशांत मिश्रा जी ने लिखा है हाय, आपका स्वागत है Prashant sir, welcome in my session. और आप सभी का, जितने भी लोग इस सेशन में लाइव हैं, इन सबका मैं तहे दिल से इस्तकबाल करता हूं। और मुझे मौका मिला है wifistudy पे पढ़ाने का, और wifistudy पे जो बच्चे हैं वो सबसे ज्यादा तेज तर्रार हैं। सो गुजरात सी प्लेन, मीनाक्षी, अच्छा गुजरात सी प्लेन की बात कर रहे हैं, जो समुद्र से प्लेन उड़ेगा। ठीक है, ठीक है, ठीक है, डन डन। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, इस राज्य में शिशु मृत्यु दर को कम करने के लिए सांस अभियान की शुरुआत की है। और मैं क्लू दे दूं आपको, सांस का फुल फॉर्म है social awareness and action to neutralise pneumonia successfully. ठीक है, गुजरात सी प्लेन, ओके मैं समझ गया बेटा। ठीक है, फटाफट 27 लोग हो चुके हैं, इसको फटाफट 100 के पार पहुंचाना है, जैसे मेरी एनर्जी है। Bijoy sir, hi sir, hi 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 hi, welcome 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 in my session. आप सभी का स्वागत है, सभी का इस्तकबाल करता हूं। 100 पहुंचाना है मेरे भाई, 100 से ऊपर ही खेलना है लाइव। ठीक है, सो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 4। किस राज्य में शिशु मृत्यु दर को कम करने के लिए सांस अभियान शुरू किया गया है? सांस का फुल फॉर्म है social awareness and action to neutralise pneumonia successfully. और ये वही राज्य है जिसने पंख योजना अभी कुछ ही दिन पहले इंट्रोड्यूस की थी। कौन सी योजना? पंख योजना की शुरुआत भी इसी राज्य ने की थी। सो इसका अगर आंसर आप बता पाओ तो फटाफट देखते हैं कौन बता पाता है। मध्य प्रदेश, बिहार, गुजरात, असम। एक जन ने असम आंसर दे दिया है। रिंकेश सैनी ने कहा how are you sir, I am fine बेटा, I am fine. और रोशन कुमार सर ने पहला आंसर दे दिया है MP, Madhya Pradesh is the right answer, Madhya Pradesh सही आंसर है। और अगर बात करें तो मध्य प्रदेश राज्य में सांस योजना की शुरुआत की गई है जो शिशु मृत्यु दर को कम करने के लिए, और इसके तहत 4000 स्वास्थ्य एवं कल्याण केंद्र स्थापित करेगी मध्य प्रदेश सरकार। मध्य प्रदेश की अगर बात करें तो इनके मुख्यमंत्री का नाम है शिवराज सिंह चौहान और राज्यपाल इस समय कोई नहीं है। इनके राज्यपाल के लिए उत्तर प्रदेश की जो राज्यपाल है जिनका नाम है आनंदीबेन पटेल, 1 जुलाई 2020 से उनको अतिरिक्त कार्यभार दिया गया है मध्य प्रदेश का। ठीक है, तो फटाफट आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, किस बैंक ने बच्चों के लिए फर्स्ट फेड फर्स्ट बचत खाता योजना शुरू की है? एमपी बिल्कुल सही है, इंडियन रेलवे सर एमपी बिल्कुल सही है। ठीक है, सो फटाफट शेयर करते जाएंगे, बहुत सारे क्वेश्चन है जिनको हमें बहुत फटाफट खत्म करना है। मध्य प्रदेश बिल्कुल सही है, गणेश सर भी आ गए, इन्होंने पूछा है हाय हाय, बिल्कुल welcome sir, I am fine and you, how are you? आप सभी कैसे हैं? आप सबके कहते हैं ना, किसी देश के टीचर और स्टूडेंट का जो रिलेशन होता है वो सबसे मजबूत होता है। अगर आपके स्टूडेंट मजबूत हैं तो वो देश हमेशा उन्नति करेगा, क्योंकि यही देश का विकास करता है। फेडरल बैंक, इंडियन रेलवे ने सबसे पहले आंसर दिया है, प्रियंका प्रियंका प्रिया कुमारी मैम ने सबसे पहले बी आंसर दे दिया है, फिर इंडियन रेलवे ने भी आंसर दे दिया है, प्रिया कुमारी चौधरी मैम ने आंसर फेडरल बैंक दे दिया, बिल्कुल सही है। फेडरल बैंक ने सबसे पहले भारत में फर्स्ट फेड फर्स्ट बचत खाता बैंक बच्चों के लिए खोला है। किसके लिए खोला है? बच्चों के लिए खोला है, बिल्कुल सही आंसर है, बिल्कुल सही आंसर है। अगर हम बात करें तो फेडरल बैंक ने 18 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए फेड फर्स्ट बचत खाता योजना शुरू की है और इसके तहत अगर हम बात करें तो कॉन्टैक्ट लेस डेबिट कार्ड के माध्यम से दैनिक पच्चीस सौ रुपए की नगद निकासी और दस हजार रुपए तक का पीओएस यानी पॉइंट ऑफ सेल की सुविधा दी गई है। फेडरल बैंक के अगर एमडी और सीईओ की बात करें तो श्याम श्रीनिवास हैं और फेडरल बैंक का मुख्यालय केरल में है। आपको एक बात और बता दें फेडरल बैंक से रिलेटेड, फेडरल बैंक एक और भी है जो अमेरिका का केंद्रीय बैंक है। यहां पे हम एक शेड्यूल कमर्शियल बैंक की बात कर रहे हैं जो एज अ प्राइवेट भारत में काम कर रहा है और इस बैंक का मुख्यालय कहां पे है? केरल में है। ठीक है, सो अब हम लोग चल रहे हैं, दिखाई नहीं दे रहा है, दिखाई नहीं दे रहा है, चारू जी ने कहा है दिखाई नहीं दे रहा है। क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहे होंगे बेटा, फोटो मैंने सिर्फ इसलिए ऐड की है कि थोड़ा सा आपकी मेमोरी को शार्प किया जा सके। ठीक है, आपकी मेमोरी को शार्प करने के लिए सिर्फ फोटो लगाइए जिससे आपके दिमाग में एक फोटो बनी रहे और आप याद रख पाए। ठीक है, सो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छह आपके सामने ये रहा। एक किताब आई है इसको हाल ही में लॉन्च किया गया है, ब्यूटीफुल थिंग्स। उसका नाम क्या है? ब्यूटीफुल थिंग्स। एक किताब आई है जिसका नाम है ब्यूटीफुल थिंग्स। तो इसके ऑथर यानी लेखक का नाम पूछा है, ऑथर यानी लेखक का नाम पूछा है। ठीक है, ठीक है, ठीक है, you teach very well sir, okay thank you, thank you Charu. सही मैम ने हमें थम्स अप को नीचे किया है। अगर मैम कोई कोई सुधार हो तो आप बताइए प्लीज, मैं सुधार कर सकता हूं, कोई दिक्कत नहीं है, बट आप पढ़िए प्लीज पढ़िए। सो, अगर आप बात करें हाल ही में, हाल ही में ब्यूटीफुल थिंग्स नामक एक पुस्तक क्या हुई है, एक पुस्तक, एक पुस्तक की बात करें, आ, साकिब सर आ गए, हाय सर, वेलकम वेलकम बेटा। और मेनन साहब यहाँ पे आंसर दे दिया है सबने ए। तो जो पुस्तक है ब्यूटीफुल थिंग्स, अभी हाल ही में आपने देखा होगा अमेरिका यूएसए के राष्ट्रपति आए हैं जिनका नाम है जो बाइडन। क्या नाम है? जो बाइडन, ठीक है, जो बाइडन। और अगर बात करें इनके जो पुत्र हैं इनका नाम है हंटर बाइडन। क्या नाम है? हंटर, हंटर बाइडन, ठीक है, हंटर बिडेन, अगर अंग्रेजी में पढ़ेंगे तो बिडेन और हिंदी में पढ़ेंगे तो बाइडन। हंटर बाइडन साहब की किताब आई है, इस किताब का नाम, इस किताब का नाम है हंटर बाइडन। बिल्कुल सही है प्रिया कुमारी मैम, बिल्कुल सही है। और गणेश पिलवाल, पालीवाल सर ने ए दिया है आंसर। हेनरी मेनन नहीं है इसका आंसर बेटा, कोई बात नहीं, लेकिन इसका जो सही आंसर है वो है हंटर बिडेन। क्या नाम है? हंटर बिडेन साहब। इन्होंने एक किताब लिखी है और इस किताब का नाम है ब्यूटीफुल थिंग्स। क्या नाम है? अमेरिका के वर्तमान राष्ट्रपति जो बाइडन के बेटे हंटर बाइडन ने ब्यूटीफुल थिंग्स नामक अपनी पुस्तक को प्रकाशित किया है। ठीक है, so well done, marvellous performance. आप बहुत तेजी से और बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं सभी लोग। ठीक है, मतलब सबसे अच्छी बात है कि आप आंसर दे रहे हैं। Forty seventh president Joe Biden. Okay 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 okay, आगे बढ़ते हैं। दक्षिणी वायु कमान के प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? दक्षिण वायु कमान के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? फटाफट शेयर करते जाइए, ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करते जाइए। बिल्कुल सही है, well done, well done Hunter Biden, Meena Misika Sharma ma'am बिल्कुल सही है। और अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। फोटो सिर्फ इसलिए लगाई है मैंने कि आपको याद रहे, आप कभी जिंदगी में भूले ना, क्योंकि जब आप पढ़ने के साथ साथ सुनने के साथ साथ देख पाते हैं कोई चीज तो वो आपकी मेमोरी में बहुत दिनों तक शार्प बनी रहती है। जो बिडेन, ठीक है बेटा, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ गया है, इसको फटाफट सौ क्रॉस कराना है मेरे भाइयों। सौ दद्दू जितने भी भाई लोग पढ़ रहे हैं सब दद्दुओं से मेरी रिक्वेस्ट है, इसको हंड्रेड क्रॉस कराना है। और जितनी मैम लोग पढ़ रही हैं उनसे भी मेरी रिक्वेस्ट है, इसको सौ पार कराना है। ठीक है, आप सभी से आ, मेरा रिक्वेस्ट है। तो दीपक पाल सर ने आंसर दे दिया है, यादव जी, धनंजय यादव सर का नाम दे दिया है, और एमडी इदरीस सात सौ छियासी जी ने आंसर दे दिया है सी, मार्शल धनंजय यादव। दक्षिणी वायु कमान, दक्षिणी वायु कमान के प्रमुख के रूप में February में किसे नियुक्त किया गया है? तो who has been appointed as the head of the southern air command, इनका नाम है mister air marshal Manvendra Singh. क्या है answer? Air marshal Manvendra Singh को दक्षिणी कमान का कार्यभार सौंपा गया है। किसको सौंपा गया है? मार्शल, एयर मार्शल मानवेंद्र सिंह को दक्षिणी कमान का कार्यभार सौंपा गया है। एयर मार्शल मानवेंद्र सिंह को दक्षिणी वायु वायु सेना कमान के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है। अगर हम बात करें तो एयर मार्शल मानवेंद्र सिंह वर्ष उन्नीस सौ बयासी में हेलीकॉप्टर पायलट के रूप में भारतीय वायुसेना में फ्लाइंग ब्रांच में शामिल हुए थे और अभी ये वर्तमान में प्रयागराज में मध्य वायु कमान को देख रहे थे और अब इन्हें दक्षिणी वायु कमान का प्रमुख नियुक्त कर दिया गया है। सर हम आप हम लड़कियों को मैं मत बोलिए, बेटा ही बोलिए। बेटा कोई दिक्कत नहीं है, आप देखो आज अभी अभी के हिसाब से नहीं देख रहा, कल के हिसाब से मैं देख रहा हूं। जब आप अधिकारी बन जाओगे देन आई ऑल्सो सैल्यूट, मेरा भी काम होगा, मैं पहुंचूंगा, भगवान करे आप ही लोगों के सामने मुझे जाना पड़े और मैं सैल्यूट करूंगा और नमस्ते करके ही काम होगा आगे, ठीक है। सो कोई बात नहीं, आई प्राउड, लेकिन आपने विचार दिए, इसके लिए मैं आप सबका तहे दिल से शुक्रगुजार शुक्रिया अदा करता हूं, ठीक है। सो अगला क्वेश्चन आ गया, क्वेश्चन नंबर आठ।
क्या हाल बा, का हाल बा, विनीत सर बोल रहे हैं और, और हो का हाल बा, ठीक है, गुड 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 गुड। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आ गया है, एक अप्रैल से, एक अप्रैल से, एक अप्रैल से पेपल ने किस देश में अपने घरेलू भुगतान कार्यक्रम को बंद करने की घोषणा कर दी है? ये बैंक से रिलेटेड क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को बैंक वाले फोकस करेंगे थोड़ा ज्यादा, लेकिन पूछा कहीं भी जा सकता है क्योंकि अब एग्जाम के पैटर्न चेंज हो रहे हैं, क्वेश्चन का लेवल चेंज होगा और इस साल से थोड़ा सा जम के तैयारी करनी है। और जो लोग तैयारी करते हैं उनको मैं बता दूं कि डेली जीना पड़ता है, डेली मरना पड़ता है, यानी अगर आपको नींद आ रही तो नींद को त्यागना पड़ेगा और जीत उसी के आगे होगी। तो एक अप्रैल से पेपल ने किस देश में अपने घरेलू भुगतान कार्यक्रम को बंद करने की बात की है? फटाफट बताएंगे भाई। और अगर भुगतान, घरेलू भुगतान कार्यक्रम की बात करें तो मलेशिया में सबने आंसर दिया है, मलेशिया आंसर दिए जा रहे हैं सभी लोग। लेकिन अगर हम बात करें तो पेपल ने भारत में, कहां पे, भारत में अपने घरेलू भुगतान कार्यक्रम को बंद करने की घोषणा की है। किसने? पेपल ने भारत में अपने घरेलू कार्यक्रम को बंद करने की घोषणा की है एक अप्रैल से। कब से? एक अप्रैल से। पेपल की स्थापना की अगर बात करें तो उन्नीस सौ अट्ठानबे में इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय कहां पे है? कैलिफोर्निया में है। और इसके सीईओ, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर का नाम है डैन सुलमैन। क्या नाम है? Dan Schulman. You are teaching best sir, thank you, thank you Vineet sir, thank you very much, thank you मेरे भाई, थैंक यू, थैंक यू. और इसका सही आंसर इंडिया है, सभी ने आंसर। सर मुझे बैंक में पीओ बनना नहीं, बट ट्यूशन ने ही मेरा विलेज एक आसपास। ठीक है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है सुमित दुबे जी। आपको देखो आज हम बता दें कोविड नाइनटीन ने अच्छे अच्छों को हिला दिया भाई, कोविड नाइनटीन ने अच्छे अच्छों को हिला दिया है। बस आप लोग एक ही टारगेट लेके चलो बेटा, सरकारी नौकरी। सरकारी नौकरी ही वो माध्यम है जहां पे कोई भी त्रासदी आ जाए आप सेफ एंड सिक्योर रहेंगे। प्लीज ये मेरी रिक्वेस्ट है, सरकारी नौकरी पे पूरी ताकत लगा दो। छह महीने बस जिंदगी के, सिक्स मंथ आप, आप झोंक दो। और आपको बता दें हम साठ साल आप एंजॉय ना करो तो आप कह दीजिएगा, छह महीने की मेहनत और साठ साल एंजॉय, साठ साल एंजॉय आपको करना है। हैप्पी रिटायरमेंट लेना है। क्या लेना है? हैप्पी रिटायरमेंट लेना है, ठीक है। सो ये छोड़ के, ये सोच के मत करना कभी भी कि मुझे यहां करना कि नहीं करना। जो नौकरी लगे पहले ज्वाइन कर लो और तब तक आप ताकत लगाए रहो जब तक आपकी टारगेटेड पोस्ट आपको मिल नहीं जाती, ठीक है। सो ये हमारा ध्येय है, ये अनअकैडमी का ध्येय है और यही आपका ध्येय होना चाहिए। अगला क्वेश्चन, दुनिया का पहला ऊर्जा द्वीप वाला देश कौन सा बना है? यानी which country become the world's first energy island? पहला, पहला द्वीप। एचपी की तैयारी करनी है, ओके ओके ओके। ये करंट अफेयर तो सभी एग्जाम में आएगा बेटा, सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। प्रिंस भट्ट ने कहा जरूर जरूर, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, देखते हैं कौन कितने जल्दी आंसर देता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, दुनिया का पहला ऊर्जा द्वीप वाला देश दुनिया का पहला ऊर्जा द्वीप वाला देश कौन सा बन गया है? Agree with you, okay, thank you, thank you Soni ji, thank you. इसको 100 के पार पहुंचाना है मेरे भाइयों, 100 के पार पहुंचाना है अभी अभी, और इसको हाईएस्ट पीक तक लेके जाना है सेशन को, क्योंकि मेरी एनर्जी खत्म नहीं होगी ना आपकी। और आंसर आना शुरू हो गया है, डेनमार्क आंसर दे दिया है। रोशन कुमार मिश्रा सर ने सबसे पहले डेनमार्क आंसर दे दिया है, जो सही आंसर है, और डेनमार्क वो पहला देश बन गया है, डेनमार्क वो पहला देश बन गया है जो ऊर्जा द्वीप स्थापित किया है, जिसने ऊर्जा द्वीप स्थापित किया है। और अगर बात करें तो यहां पे जो बात हुई है वो पूरी किसके लिए हुई है, ऐसी कोई भी एनर्जी नहीं है, ये प्राकृतिक रिन्यूएबल एनर्जी से के सोर्स से इस द्वीप में डेवलपमेंट किया गया है एनर्जी का। और महावीर जी ने जापान आंसर दिया है, जापान आंसर नहीं है। सब लोग लाइक जरूर करते जाना, सेशन को लाइक जरूर करते जाइएगा। डेनमार्क दुनिया का पहला ऊर्जा द्वीप वाला देश बना। डेनमार्क में उत्तरी सागर से यूरोपीय देशों में बिजली की जरूरतों को पूरा करने के लिए पर्याप्त ग्रीन ऊर्जा का उत्पादन और भंडारण शुरू कर दिया है। और इस द्वीप की जो जो चौड़ाई है वो 18 फुटबॉल पिचों के बराबर है, यानी 1,20,000 वर्ग मीटर के बराबर है। ठीक है, ठीक है। और इस पे 34 बिलियन अमेरिकी डॉलर का खर्चा अनुमान किया गया है। कितना किया गया है? 34 बिलियन अमेरिकी डॉलर की लागत आने का अनुमान किया गया है डेनमार्क। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। सभी को, गणेश सर को थैंक यू, बहुत बढ़िया आंसर दिया डेनमार्क। संजीत जी ने आंसर दिया है डेनमार्क। अभिषेक सर भी आ गए हैं, आरती राज मैम ने भी आंसर ए दिया है, और महावीर जी ने आंसर दे दिया था जापान। सो कोई दिक्कत नहीं है आप सभी। Hi sir Assam, hi sir, okay, fitness group boy, आपका भी स्वागत है मेरे सेशन में, और आप सबका मैं इस्तकबाल करता हूं जितने भी लोग इस सेशन में। सो फटाफट शेयर करते जाइए और इसे 100 के ऊपर पहुंचाइए। अगला क्वेश्चन ये रहा, आरबीआई की रिपोर्ट के अनुसार पांच हजार छह सौ तिरानबे करोड़ रुपए बकाया वाले बिलफुल डिफॉल्टर की सूची में शीर्ष पर कौन है? सबसे पहले आपको मैं समझा दूं बिलफुल डिफॉल्टर क्या होता है। बिलफुल डिफॉल्टर का मतलब होता है, बिलफुल डिफॉल्टर, बिलफुल डिफॉल्टर की बात करें, एक सेकंड रुक जाइए, बिलफुल डिफॉल्टर की बात करें तो ये आ जाता है एनपीए से। कहां से आ जाता है? एनपीए से, नॉन परफॉर्मिंग एसेट से। देखो, जो लोग आपका पैसा हाजमोला करते हैं, आप कौन हो? बैंक। अगर आप कौन हो? बैंक हो बेटा, और आपका पैसा जो लोग हाजमोला करते हैं, क्या करते हैं? हाजमोला करते हैं। हाजमोला का मतलब सब लोग जानते हो, यस और नो। मोटे तौर पे हाजमोला का मतलब जानते हैं, यस और नो। जो लोग आपके पैसे को हाजमोला करते हैं उन्हें एनपीए कहा जाता है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स। क्या कहा जाता है? नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, यानी ऐसे एसेट जिन्होंने कोई बिजनेस परफॉर्म नहीं किया, लेकिन जिनके पास पैसा है और आपका पैसा नहीं चुका रहे, यानी जानबूझकर हाजमोला करने की कोशिश कर रहे हैं, यानी जो लोग जानबूझकर जानबूझकर आपका पैसा क्या करते हैं, आप अगर बैंक हो तो आपका पैसा अगर हाजमोला करते हैं तो उन्हें कहा जाता है क्या बेटा? बिलफुल डिफॉल्टर। और इस श्रेणी में नंबर एक पे है गीतांजलि जेम्स। कौन है बेटा? गीतांजलि जेम्स। कौन है? देखो मैंने साइड में रिपोर्ट लगाई है, Hi sir Javeri, Soni ma'am ने लिखा है ए, बिल्कुल सही है। सोनी मैम ने लिखा है ए, ठीक है, यस। प्रिंस सर ने लिखा है यस। सर ये क्लास डेली होती है क्या? No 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 sir, मैं लेट्स क्रैक बैंक एग्जाम पे पढ़ाता हूं और वीकली अब मैं क्लास लूंगा आपके वाईफाई पे। आप सबका प्यार बना रहा तो मैं आपके लिए अवेलेबल रहूंगा। सब कुछ डिपेंड करता है बेटा आपके इंटरेस्ट पे और मेरे द्वारा लगाई गई ताकत पे, ठीक है। सो गीतांजलि जेम्स को बिल फॉल डिफॉल्टर की सूची में आरबीआई ने नंबर एक पे रखा है। किस पे रखा है? नंबर एक पे रखा है। बिल फुल डिफॉल्टर की सूची में आरबीआई ने किसको रखा है? आपको एक बात और बता दें, यहां पे दो फोटो दिखाई दे रही हैं, एक दिखाई दे रही है मेहुल चौकसी की और दूसरी विजय माल्या की। तो आपको बता दें शीर्ष दस डिफॉल्टर में Gitanjali Gems, Vinson diamonds and jewellery और किंगफिशर एयरलाइंस का ही हिस्सा बत्तीस परसेंट है। कितना है? बत्तीस परसेंट है। दो हज़ार अठारह की अपेक्षा दो हज़ार उन्नीस में पांच दशमलव तीन चार परसेंट क्या बढ़ गया है बेटा? एनपीए बढ़ गया है। बिलफुल डिफॉल्टर्स का नंबर पांच दशमलव तीन चार परसेंट बढ़ गया। इसका मतलब यह है कि दो हज़ार अठारह में दो हज़ार अठारह में अस्सी हजार छह सौ चवालीस करोड़ बिलफुल डिफॉल्टर था, दो हज़ार उन्नीस में चौरासी हजार छह सौ बत्तीस करोड़ बिलफुल डिफॉल्टर हो गया है, ठीक है, डन। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। ये डिफेंस वालों के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर कोई डिफेंस की तैयारी कर रहा है तो उसके लिए भी ये क्वेश्चन आ गया है जबरदस्त तरीके से, और इसका देखते हैं आंसर कितने लोग दे पाते हैं। डीआरडीओ द्वारा विकसित डीआरडीओ द्वारा विकसित आधुनिक रेडियो प्रणाली का नाम क्या है, जिसके लिए रक्षा मंत्रालय और भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड यानी बेल ने हाल ही में इसकी खरीद के लिए एक हजार करोड़ से अधिक के अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं, ठीक है। सर यूट्यूब पर एसएससी सीजीएल की क्लास कितने बजे होती है? आ, सजल सर मैं आपको बता दूं, मैं आपको मैं पढ़ाता हूं लेट्स क्रैक बैंक एग्जाम पे, और मैं आपको weekly current affairs लेके आया हूं किस पे? वाईफाई पे। सो, आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा और फटाफट हमारे क्वेश्चन का आंसर कितने लोग आंसर देंगे देखते हैं। ये संख्या कम नहीं होनी चाहिए, कम सम अब तक तो सौ पार कर जाना चाहिए था बेटा। मार धुआंधार शेयर करिए, धुआंधार, बिल्कुल धुआंधार शेयर कर दीजिए। बी आंसर दिया है। डीआरडीओ द्वारा विकसित आधुनिक रेडियो प्रणाली का नाम क्या है, जिसके लिए रक्षा मंत्रालय और भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने हाल ही में एक हजार करोड़ का अनुबंध किया है? Software specified radio cast skill, software stipulated radio talent, software defined software tactical, software specified radio ability, software defined radio cast ability. क्या आंसर होगा फटाफट बताइए। सब लोग बी आंसर दे रहे हैं, क्या बी सही आंसर है? नहीं भाई, बी सही आंसर नहीं है। यहां पे जो आंसर है वो है सॉफ्टवेयर डिफाइंड रेडियो टैक्टिकल। इसका जो सही आंसर है वो है सॉफ्टवेयर डिफाइंड रेडियो टैक्टिकल। क्या इसका सही answer? Software defined radio tactical. इसको शॉर्ट फॉर्म में कहेंगे एसडीआर। क्या कहेंगे? एसडीआर और टीएसी। क्या कहेंगे? डिफेंस वालों के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और जितने भी लोग डिफेंस और एसएससी की तैयारी कर रहे हैं उसको देख लीजिए, इस फोटो को हमेशा अपने दिमाग में बैठा लीजिए। Software defined radio tactical is the right answer. Well done Sanjeet Dangi ji, Mohammad Zakir Hussain sir subscribe.
आपका कितना बजे क्लास होता है? सर मेरी क्लास आपको मिल जाएगी साढ़े आठ बजे सवेरे लेट्स क्रैक बैंक पे। मैं डेली current affairs पढ़ाता हूं और weekly current affairs आपको कहीं नहीं ढूंढना है, मैं खुद संडे को आपके लिए उपलब्ध हो जाऊंगा और आपके लिए वो सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन जो भी होंगे current affairs को उस वीक के मैं फटाफट धुआंधार उड़ा दूंगा आपके साथ, ठीक है। सो इसका जो सही आंसर है वो तीसरा है, सॉफ्टवेयर डिफाइंड रेडियो टैक्टिकल, ठीक है। और fitness group boy, hi sir, hi hi, welcome मेरे भाई, मैंने पहले ही आपका स्वागत कर लिया है। लोकेश प्रजापति जी ने भी सी आंसर दे दिया। संख्या कम नहीं होनी चाहिए मेरे भाइयों, संख्या कम नहीं होनी चाहिए लाइव क्लास में। जितने भी लोग हैं बस बढ़ते ही जाने चाहिए, कोई गायब मत होइए। एक करंट अफेयर बचेगा नहीं जो आपके एग्जाम से आ, के पैटर्न पे ना हो। सभी current affairs को मैं निचोड़ के यहां पे लेके आया हूं। All oil and natural gas corporation, सबने नाम सुना होगा, ओएनजीसी, भारत की एक महारत्न कंपनी है। भारत की जो टॉप कंपनी होती है उन्हें महारत्न कहा जाता है। महारत्न कंपनियों की संख्या इस समय भारत में दस है, ठीक है। So oil and natural gas corporation Bharat की पहली भूतापीय क्षेत्र विकास परियोजना को कहां लागू किया गया है, जो स्वच्छ ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए पृथ्वी के कोर द्वारा उत्पन्न गर्मी का उपयोग करेगी। क्वेश्चन समझ में आया या नहीं आया? सर पेपर में तो फिगर नहीं ना रहेगा। नहीं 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 भाई, पेपर में फोटो थोड़ी रहेगी, ये तो आपको पढ़ाने के लिए हम सिखा रहे हैं। और इसका जो आंसर दे दिया लद्दाख, सबसे पहला आंसर आ गया प्रिंस भट्ट जी का लद्दाख। मैं प्रयागराज से हूं, शिवांगी त्रिपाठी लद्दाख आंसर आ गया है, प्रिंस भट्ट लद्दाख आ गया है, शिवांगी त्रिपाठी मी, बहुत बढ़िया। और इसका जो सही आंसर है वो लद्दाख ही है। क्या है सही आंसर? लद्दाख ही है। लद्दाख में जियोथर्मल ऊर्जा के लिए केंद्र स्थापित करने जा रहा है ONGC, oil and natural gas, बिल्कुल सही है। और अगर बात करें तो फटाफट फटाफट आंसर देते जाइए। शिवानी त्रिपाठी जी ने भी बी आंसर दे दिया है, सोनी रानी रानी जी ने भी आंसर बी दे दिया है, सोनू सिंह ने भी आंसर बी दे दिया है, प्रियंका प्रिया कुमारी ने भी आंसर लद्दाख ले दे दिया है, संजीत धांगी ने भी डी आंसर दे दिया, बी आंसर दे दिया लद्दाख। सो इसको अब हम लोग समझ लेते हैं, इसको मैं आपके सामने ही समझा देता हूं। ये चित्र थोड़ा हल्का है बेटा, लेकिन आपको समझ में आ रहा होगा, इसको मैं समझा दूं। ये पृथ्वी है, क्या है ये पृथ्वी है बेटा, ठीक है, जमीन के नीचे। तो यहां पे जितना भी हॉट वाटर है यानी गर्म पानी है, इस गर्म पानी को क्या किया जाएगा, इसको टरबाइन पे गिराया जाएगा। कहां पे? टरबाइन पे। टरबाइन से जनरेटर अटैच होगा और वो इलेक्ट्रिसिटी बना के क्या कर देगा, पास कर देगा। जो गर्म पानी होगा इसको कूलर से गुजार कर फिर जमीन में क्या कर दिया जाएगा, डाल दिया जाएगा। और इसी के साथ ही हमें क्या मिल जाएगी, जियोथर्मल पावर मिल जाएगी। क्या मिल जाएगी? जियोथर्मल एनर्जी मिल जाएगी। और जियोथर्मल एनर्जी की अगर हम बात करें तो ओएनजीसी, ओएनजीसी इसको लॉन्च करने जा रहा है कहां पे बेटा, लद्दाख में। कहां पे? लद्दाख में। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, इस भारतीय गेंदबाज ने हाल ही में टेस्ट क्रिकेट में अपने अंठानवे टेस्ट में 300 विकेट लेने वाले छठे भारतीय गेंदबाज बन गए हैं। इनमें से कौन सा भारतीय है? इनमें से कौन सा भारतीय है? इनमें से कौन सा भारतीय है तेज गेंदबाज है जिसने अंठानवे टेस्ट में 300 विकेट लेने का एक कीर्तिमान किया है और ये उन लोगों की श्रेणी में आ गए हैं जो लोग पहले 300 विकेट ले चुके हैं और ऐसे टोटल छह लोग हैं। ठीक है, सो फटाफट आंसर देंगे। सर मैं भी दिया था second, okay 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 Mohammad Zakir, I am sorry, I am sorry, मैंने देख नहीं पाया था। और ये आंसर सबने फिर देना शुरू कर दिया है। 300 विकेट लेने वाले हाल ही में जो व्यक्ति है उनका नाम क्या है? ईशांत शर्मा। मैंने फोटो लगा रखी है ईशांत शर्मा की। ईशांत शर्मा ने हाल ही में 300 विकेट ले लिए हैं। क्या ले लिए हैं? ईशांत शर्मा ने हाल ही में 300 विकेट ले लिए हैं। और अगर हम ईशांत शर्मा की बात करें तो ईशांत शर्मा अनिल कुंबले, कपिल देव, रविचंद्रन अश्विन, हरभजन सिंह और जहीर खान के बाद छठवें खिलाड़ी बन गए हैं जिन्होंने 300 विकेट लिए हैं। Ishant Sharma is the right answer. Sanjeev Dangi, Lokesh sir और शिवानी मैम, सभी का आंसर सही है। और रांसी मैम भी आ गई हैं, मुस्कान मैम ने भी ए आंसर दे दिया है, प्रिया कुमारी ने भी ईशांत शर्मा दे दिया है। तो आप सभी को वेल डन, मार्वलस परफॉर्मेंस, बहुत बढ़िया। बट शेयर करते रहो भाई, शेयर नहीं करोगे तो मजा नहीं आएगा। यानी संख्या 55 हो गई, अभी 70 पहुंच गई थी, फिर संख्या 55 हो गई, इसको कम नहीं होने देना है। इतनी एनर्जी के साथ क्लास में अगर मजा, मैं 100 क्वेश्चन इतनी एनर्जी के साथ पढ़ाऊंगा, मजा ना आ जाए तो आप कहिएगा। हाल ही में रंग विदूषक के संस्थापक और थिएटर निर्देशक पद्मश्री बंसी कौल का निधन हो गया। देखो ये टीसीएस आधारित क्वेश्चन है बेटा, टीसीएस आधारित क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन को कैसे घुमाया गया है, देखना है, आंसर को समझिएगा। कोमल जी भी आ गए हैं। हाल ही में रंग विदूषक के संस्थापक और थिएटर निर्देशक पद्मश्री बंसी कौल का निधन हो गया। क्या हो गया है? बंसी कौल का निधन हो गया है। अब क्वेश्चन कैसे घुमाया, उन्हें पद्मश्री किस ईयर दिया गया था, किस साल पद्मश्री दिया गया था बंसी कौल जी को? फटाफट बताइए। टीसीएस आधारित क्वेश्चन है, टीसीएस आधारित क्वेश्चन है ये। आंसर 2014 आ गया है, 2014 आंसर आ गया है। शिवानी त्रिपाठी जी का आंसर 2014 आ गया है, शैलेंद्र जी का आंसर 2014 आ गया है, कोमल जी का आंसर ओके सर आ गया है, सुरेश सर ने भी ई आंसर दे दिया है 2014, 2014, 2014 is the right answer. 2014 में इन्हें पद्मश्री अवार्ड दिया गया था और इनका नाम है बंसी, श्री बंसी कौल। ठीक है, इन्हें उन्नीस सौ पंचानवे संगीत उन्नीस सौ पंचानवे 1995 में संगीत नाट्य अकादमी अवार्ड भी दिया गया है, संगीत नाट्य अकादमी अवार्ड भी दिया गया है। और नूर राज ने भी 2014 आंसर दे दिया है, रांसी जी ने भी 2014 आंसर दे दिया है, पीयूष झा सर ने भी 2014 आंसर दे दिया। So well done, marvellous performance, सभी का आंसर सही है, विदाउट एरर आंसर आया है 2014। Short comedy videos, hello sir ji, welcome welcome मेरे भाई, आप सभी का स्वागत है। और ये वो क्वेश्चन है जिसका आंसर किसी भी व्यक्ति ने गलत नहीं दिया है। So well done, marvellous performance. Now next question आपके सामने ये रहा।
क्वेश्चन देख लीजिए और क्वेश्चन में फोटो भी लगी है, आपको तुरंत समझ में आ जाएगा। जिसे काट ना सके चाकू उसे काटे बाबू। बहुत बढ़िया जी, 2014, बहुत बढ़िया। जिसे काट ना सके चाकू उसे काटे बाबू, ठीक है, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन ये रहा, उस भारतीय विकेट कीपर बल्लेबाज का नाम बताइए जिसे जनवरी मंथ के लिए 2021 का ICC player of the month award जीता है या दिया गया है। क्वेश्चन देखिए कितना दमदार है। Good evening Ansh sir, good evening, good evening, good evening. Name the Indian wicket keeper batsman who has won the inaugural ICC player of the month award. आपने देखा अभी जनवरी में ही आईसीसी ने अनाउंस किया था कि हम monthly month player of the month award देंगे और सभी ने आंसर ऋषभ पंत दे दिया है। बहुत बढ़िया। आप में से कोई बता पाएगा कि कितने देश के लोगों को नॉमिनेट किया गया था? तीन देश के लोगों को नॉमिनेट किया गया था। एक देश का नाम था भारत, जो ऋषभ पंत थे। एक जो रूट थे जो इंग्लैंड से थे, कहां से थे? इंग्लैंड से थे। और एक प्लेयर आयरलैंड के थे, कहां के थे? आयरलैंड के थे। और इन तीनों को पछाड़ के भारत के कीर्तिमान बल्लेबाज और विकेटकीपर ऋषभ पंत ने यह अवार्ड जीत लिया है। 2021 जनवरी मंथ के लिए ICC player of the month award जीत लिया है। और ICC player of the women का अवार्ड जीतने वाली महिला साउथ अफ्रीका की है, जिनका नाम है सबनेम इस्माइल। क्या नाम है? सबनेम इस्माइल। क्वेश्चन आते हैं क्या? Please reply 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 sir. R E F S I में देखो बेटा, आरईएफ या कोई भी एग्जाम हो ये क्वेश्चन आ सकते हैं, कहीं भी आ सकते हैं, क्योंकि ये वो फेवरेट क्वेश्चन है जिसकी जिसके ऊपर नजर पड़ेगी ही, लोगों की नजर पड़ेगी जो पेपर बनाएंगे। सो सबका आंसर आ गया, प्रियंका मैम का भी आंसर, राहुल यादव जी का भी आंसर आ गया। I proud of Rishabh Pant, yes we all proud of Rishabh Pant, we all proud of Rishabh Pant. So पुरुष के मामले में जो खिताब जीता है वो ऋषभ पंत है, और महिलाओं के मामले में खिताब जीतने वाली ICC women player of the month Sahbin Sah Shabnim Ismail हैं, जो साउथ को साउथ अफ्रीका की हैं। और आईसीसी की बात करें, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की बात करें, तो चेयरपर्सन ग्रेग बार्कले हैं, सीईओ मनु साहनी हेडक्वार्टर दुबई में है। और कब आया था? 15 जून 1909 में। किसकी स्थापना हुई थी? आईसीसी की स्थापना हुई थी, ठीक है। और बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, मार्वलस। सर जी बिलो बिगे बलिया दा की करोगी करेगी यार निर्भय धाकड़, ये थोड़ा सा मेरे लिए टफ हो रहा है, I am sorry, language tough हो रही है, इसके लिए माफी मांगते हैं। लेकिन चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। फिर एक क्रिकेट स्पोर्ट्स से फिर एक क्वेश्चन आ गया है और आपके सामने क्वेश्चन ये रहा। इसी क्वेश्चन पे 100 क्रॉस कर देना है मेरे भाई, इसी क्वेश्चन पे 100 क्रॉस कर देना, हमें पूरी ताकत लगा के 100 क्रॉस कर देना। उस पूर्व ऑस्ट्रेलियाई कप्तान का नाम बताइए जिसने 2020-21 की अवधि के लिए ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट पुरस्कार में अपने करियर का तीसरा एलन बॉर्डर पुरस्कार जीता है।
फटाफट देखते हैं कौन आंसर देता देता है। बीएसटीसी के एग्जाम में आएगा, रिप्लाई करो। Yes yes Rinkesh sir, current affairs हर एक एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे स्टेट का हो चाहे कहीं का भी हो। अब ये देखना, इसी क्वेश्चन पे सौ क्रॉस करने हैं हमें, सौ क्रॉस कर देना है। Name the former Australian captain who has won the third Allan Border medal of his career at the Australian Cricket Award for the period of 2021। फटाफट आंसर देंगे। स्मिथ का आंसर आना शुरू हो गया। मेरे बच्चे सबसे तेज हैं, मेरे बच्चे सबसे धाकड़ हैं जो धाकड़ आंसर दे रहे हैं। सबने आंसर देना शुरू कर दिया। C Steve Smith, C Steve Smith, Suresh sir का आंसर, सचिन पटेल सर का, शैलेंद्र सर का आंसर आ गया है, प्रिंस सर का, प्रदीप सर का आंसर आ गया, मुस्कान मैम का आ गया, okay thank you sir, Pradeep sir, Rahul Yadav sir का भी सी है, ठीक है, और मम्पी मम्पी जी का भी answer. Worth rupees 4700 crore in gas oil and infrastructure sector in which state? प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में गैस तेल बुनियादी ढांचा क्षेत्रों में लगभग सैंतालीस सौ करोड़ रुपए की चार परियोजनाओं का उद्घाटन किया है? फटाफट देखते हैं कौन आंसर दे पाता है, देखते हैं कौन आंसर दे पाता है। क्वेश्चन बिल्कुल सरल है। प्रधानमंत्री ने हाल ही में, फरवरी की ही खबर है, प्रधानमंत्री ने हाल ही में सैंतालीस सौ करोड़ रुपए का क्या किया है, चार परियोजनाओं का उद्घाटन किया है। यह किस राज्य में किया है, किस राज्य में किया है, क्वेश्चन ये है, किस राज्य में किया है, और आंसर सी छत्तीसगढ़ दे दिया है। सर आपकी आवाज, okay thank you thank you thank you very much. C answer दे दिया है सुजाता जी ने, ए आंसर दे दिया है, असम आ गया, छत्तीसगढ़ आ गया। सत्रह का सी आंसर सब लोग दे रहे हैं, ए आंसर दे रहे हैं, सी आंसर दे रहे हैं, और पीयूष झा जी पहले व्यक्ति हैं जिन्होंने सही आंसर दे दिया है, और इसका सही आंसर है वेस्ट बंगाल। क्या है आंसर? वेस्ट बंगाल। और हम बता दें, जब हमने ध्यान से नहीं पढ़ा होता तो यही क्वेश्चन मार्क बनता है, और देखो जब आपको आता है तो एक नंबर पक्के, और नहीं आता तो जीरो हो जाता है। सो इसलिए थोड़ा सा अब देखो, आप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को देखोगे, 4700 देखोगे, आंख बंद करोगे और वेस्ट बंगाल लगा दोगे। क्या लगा दोगे आप? टिक, वेस्ट बंगाल टिक लगा दोगे। तो हाल ही में नरेंद्र मोदी ने पश्चिम बंगाल के हल्दिया दौरे पर, कौन सा दौरा, इस समय आपको पता है कि बीजेपी सरकार ताबड़तोड़ दौरा कर रही है। चार राज्यों के दौरे ताबड़तोड़ होंगे क्योंकि यहाँ पे चुनाव होना है। सबसे पहला राज्य असम, फिर राज्य का नाम आता है वेस्ट बंगाल यानी पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल अमार बांग्ला, ठीक है। फिर इसके बाद केरल का दौरा करेगी टीम, केरल का दौरा करेगी, और तमिलनाडु, आज तमिलनाडु में ही है, आज प्रधानमंत्री जी तमिलनाडु में ही हैं। तो ये चार राज्य जहां पे चुनाव आ रहे हैं, ताबड़तोड़ बल्लेबाजी हो रही है। और इसी के तहत पश्चिम बंगाल में, पश्चिम बंगाल में चार योजनाओं के लिए 4700, 4700 प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने गैस, ऑयल और इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में एलोकेट कर दिए हैं, एलोकेट कर दिए हैं।
ठीक है, हल्दिया, हल्दिया, हल्दिया बिल्कुल सही है बेटा, हल्दिया से किया। वेस्ट बंगाल, असम, वेस्ट बंगाल, केरला, तमिलनाडु। प्रियंका, प्रिया कुमारी चौधरी जी ने बिल्कुल सही बात की है, चार राज्य हैं, ठीक है। सो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और यहां पे जो कार्यक्रम करेंगी योजनाएं उनका नाम है NHAI, National Highway Authority of India Limited, BPCL Bharat Petroleum Corporation Limited, Gas Authority of India Limited और Indian Oil Corporation, Indian Oil Corp, ये चार कंपनियां सैंतालीस सौ करोड़ रुपए को डेवलपमेंट में लगा देंगी। कहां पे? वेस्ट बंगाल में, ठीक है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, फटाफट इसको इसी क्वेश्चन में बेटा सौ पार कराना है, सौ पार कराना है, फटाफट आंसर देना है, ठीक है। सॉरी सर आंसर डी होगा, बिल्कुल सही, डी होगा, डी होगा। Rahul Yadav don't say sorry, why you are telling me sorry? Sorry की कोई जगह ही नहीं है बेटा, ये तो अगर हमें आता होता तो हम यहां होते ही नहीं। मैं भी रोज पढ़ता हूं, आप भी पढ़ रहे हैं, so no problem, but exam में सॉरी कहना नहीं है, चाहे कुछ हो जाए, एग्जाम में सॉरी मत बोलना मेरे बेटा, ठीक है, जीत के आना है, ठीक है। पचासवां क्वेश्चन नंबर अठारह आपके सामने ये रहा और पचास में रॉटरडैम फिल्म फेस्टिवल 2021 में किस भारतीय फिल्म ने प्रतिष्ठित टाइगर पुरस्कार जीता है? तो कौन सी पिक्चर है? बाबू सर आ गए, जिसे काट ना सके चाकू उसे काटे बाबू, बाबू नाम है मेरा, बहुत बढ़िया नाम, ठीक है। पचास में रॉटरडैम फिल्म फेस्टिवल 2021 में किस भारतीय फिल्म में प्रतिष्ठित टाइगर पुरस्कार दिया गया है? दद्दू फटाफट आंसर दो। ये बानबे से सतासी नहीं करना है, इसे कितना कर देना है बेटा? सी आंसर आ गया है और पक्का कठाई, आपको फटाफट आंसर देना है। Kozhugal, Kozhugal is the right answer, Kozhugal is the right answer. कंकड़ होता है, कोझंगल का मतलब होता है कंकड़, क्या होता है? कंकड़। एक पिक्चर है कंकड़ जिसको टाइगर पुरस्कार दिया गया है और टाइगर पुरस्कार की फोटो आपके सामने मैंने लगा दी है और आंसर इसका बेटा, इसका ए आंसर है। आंसर लोकेश प्रजापति जी का सही है बिल्कुल ए। अंश जी ई आंसर नहीं है बेटा, इसका आंसर ए है। तो कोजंगल, कोजंगल की अगर हम बात करें तो ये तमिल, कैसी पिक्चर है? तमिल। कोजंगल कंकड़, कंकड़ इसको हिंदी में कहा जाता है। पचासवीं रॉटरडैम फिल्म फेस्टिवल 2021 में प्रतिष्ठित टाइगर पुरस्कार जीतने वाली पहली तमिल फिल्म बन गई है। इस फिल्म का निर्देशन नवोदित निर्देशक विनोद राज पीएस ने किया है। किसने किया है? विनोद राज पीएस ने। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, क्वेश्चन बहुत दमदार है और क्वेश्चन में क्या पूछा है? Department of Promotion of Industry and Internal Trade DPIIT ने हाल हालिया आंकड़ों के अनुसार चार और राज्यों में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में सुधारों को पूरा किया है। यानी अब टोटल 12 राज्य ऐसे हो गए हैं जिसने ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का सुधार अपने अप्लाई कर दिया है, जैसा कि वित्त विभाग वित्त मंत्रालय द्वारा निर्धारित किया गया है। इनमें से कौन सा राज्य है जहां पे doing ease of doing business लागू नहीं हुआ है? क्वेश्चन आपके सामने है, इनमें से कौन सा राज्य है? Yes Himanshu sir, it is a south movie, बिल्कुल सही है।
फटाफट इसका आंसर दीजिए, फटाफट इसका आंसर दीजिए, देखते हैं क्या आंसर देते हैं। अगर बात करें तो डीपी डीपीआईआईटी के अनुसार ईज ऑफ डूइंग में चार और राज्य इंट्रोड्यूस हो गए हैं। इनमें से कौन सा राज्य है जिसने ईज ऑफ डूइंग बिजनेस अपने यहां नहीं लगाया और आंसर आना शुरू हो गया? प्रिंस भट्ट जी ने बिहार दे दिया है, सोनी जी ने भी आंसर ई दे दिया है। फटाफट सभी लोगों को आंसर देना है। Bihar is the right answer, Bihar is the right answer. बहुत बढ़िया, बिहार सही आंसर है और आपने जो आंसर दिया वो बिल्कुल सही है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी हैं। कौन है? नीतीश कुमार जी हैं। और अब आपको कॉपी पन्ना भी लेके बैठे रहो मेरे भाई, कुछ चीजें मैं बोल बोल के बताता जाऊंगा। अगर बात करें तो हाल ही में जो चार राज्य हैं उनका नाम है असम। क्या नाम है? असम, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और पंजाब। इन चार राज्यों ने ईज ऑफ डूइंग बिजनेस अपने आप पे अप्लाई कर दिया है। इसके पहले आठ और राज्य थे, उन आठ राज्यों का नाम है आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, राजस्थान, तमिलनाडु और तेलंगाना। ये चार, चार, चार ये और आठ पहले के, टोटल बारह राज्य हो गए हैं और इसमें बिहार अभी नहीं आया है। लेकिन बिहार में टैलेंटेड लोगों की कमी नहीं है। सो बिहार को जल्दी से जल्दी आप अपने आप को भी ease of doing business report में लाना ही चाहिए। सबसे ज्यादा टैलेंटेड लोग बिहार से ही आते हैं। और अगला क्वेश्चन आपके सामने इसी उपलक्ष्य में ये रहा, India US joint military exercise, India और यूएस की ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज अभी हाल ही में युद्ध अभ्यास 220 has recently commenced in Mahajan Field Firing Range of Bikaner district in Rajasthan. तो ये कौन सा संस्करण था? और क्या, और क्या प्राउड है कोई भाई, बिहारी एक ऐसा वर्ड है जो बिहार सब जगह पहुंचा हुआ है। ये भारत है, कहते हैं सबसे ज्यादा ऑप्टिक फाइबर लाइन लेके आई जा रही है, वो सबसे पहले बिहार के लिए सरकार लेके आ रही है, क्योंकि वर्क फ्रॉम होम में दिक्कत हो रही है, गांव गांव ऑप्टिक फाइबर पहुंचाया जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके सामने आ गया है। अगले क्वेश्चन का आंसर देखते हैं कौन दे पाता है। Which edition of India US joint military exercise Yudh Abhyas 2.0 has recently commenced in Mahajan Field Firing Range of Bikaner district in Rajasthan? तो ये कौन से नंबर की है? पंद्रहवीं आंसर दे दिया है, बाबूजी ने आंसर दे दिया है पंद्रहवां, और अठारह दे दिया आंसर, सोलह आंसर आ गया पहला प्रिंस भट्ट का, बिल्कुल सही आंसर सोलह आ गया है और पहला आंसर है सोलह। सोलहवीं, सोलहवीं अगर बात करें तो जो ज्वाइंट एक्सरसाइज है वो सोलहवीं है। राजस्थान में बीकानेर जिले के महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में भारत अमेरिका के संयुक्त सैन्य अभ्यास युद्ध अभ्यास युद्ध अभ्यास ट्वेंटी टू जीरो ट्वेंटी की शुरुआत हुई है। यह दोनों सेनाओं की वार्षिक द्विपक्षीय संयुक्त अभ्यास का सोलहवां संस्करण है। 21 फरवरी, कितने कब? 21 फरवरी 2021 को जारी रहेगा। 21 फरवरी 2021 तक जारी रहेगा। सबका आंसर सौ आ गया, चरक जी का आंसर सोलह आ गया है।
ठीक है, राहुल जी का भी आंसर आ गया है, मौर्य जी का आंसर 16 है, रांसी जी का 19, 19 नहीं बेटा 16वां है, राहुल यादव 16 है, राहुल यादव 16 है, संजीत धांगी जी का 16 है और पीयूष झा जी का भी 16 है, राहुल यादव 16। वेल डन, बहुत बढ़िया, मार्वलस परफॉर्मेंस। और अगला क्वेश्चन ये रहा, क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है, देख के घबराना नहीं मेरे भाई। कहते हैं कि देखो, कहते हैं ना कि कागज की नाव कभी नदी पार नहीं होती और डर के कभी भी, कहते हैं ना, सॉरी, गिर के कभी हार नहीं होती और कागज की नाव कभी पार नहीं होती। तो छोटा क्वेश्चन देख के आंसर देना आसान नहीं है, क्वेश्चन को अच्छी तरह पढ़िए और फिर आंसर दीजिए। संजीत धांगी जी बिल्कुल सही sir, please explain each option of revision. ठीक है बेटा, अगर वो रिलेटेड ऑप्शन होगा सो मैं 100% आपको क्या करूंगा, एक्सप्लेन करूंगा। अगर वो रिलेटेड है so each option must be explained by me, there is no problem, okay. But जब उससे रिलेटेड है ही नहीं तो हम उसको, जैसे अगर बैंकिंग का क्वेश्चन होगा तो मैं तुरंत कर दूंगा, एसएससी का होगा तो कर दूंगा, हिस्ट्री का होगा तो कर दूंगा, तुरंत कर दूंगा, नो प्रॉब्लम। हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री ने असम के किस जिले में असोम माला कार्यक्रम शुरू किया जो राज्य के सड़क बुनियादी ढांचे को बढ़ावा देगा और असम की आर्थिक प्रगति में योगदान करेगा और कनेक्टिविटी में भी सुधार करेगा? तो इसका आंसर कितने लोग देते हैं देखते हैं। तिनसुखिया, तेजपुर, धुबरी, सोनितपुर या चचर। ठीक है, लाइव तो से पढ़े हो फिर भी जी वर्दी समा ही लिए। ठीक है, ओके, तुसी पंजाबी बोल रहे सी और मुझे पंजाबी नहीं आती। सो, डुबरी आंसर दे दिया है, ए आंसर दे दिया है, तिनसुखिया आंसर दे दिया है, लेकिन इसका जो सही आंसर है वो है सोनितपुर। अभी हाल ही में प्रधानमंत्री जी ने कहां का दौरा किया था? असम का। और जब इन्होंने असम का दौरा किया तो असम में सोनितपुर में, सोनितपुर में असोम माला कार्यक्रम शुरू किया। कहां पे? सोनितपुर में असोम माला कार्यक्रम शुरू किया। और जब इस माला कार्यक्रम को शुरू किया तो वहां पे जो मुख्यमंत्री, अगर आप फोटो देख पा रहे होगे तो मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल भी उपस्थित थे। ठीक है, ठीक है, सोनवाल जी भी उपस्थित थे। और असम के बारे में आपको एक बात और बता दें, असम के जो नेशनल पार्क हैं वो नेशनल पार्क है Manas wildlife sanctuary, Kaziranga national park, Dibru Saikhowa national park, orange national park और नेमरी नेशनल पार्क। असम की राजधानी दिसपुर है। क्या है? दिसपुर है। ठीक है, और यहां पे मैंने आपको मैप लगा के समझा दिया है। तो डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क यहां पाया जाता है। ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे ही सभी नेशनल पार्क हैं। काजीरंगा नेशनल पार्क भी है और ऑरेंज नेशनल पार्क है। ये तीन तो बहुत इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं। कहां पे? असम में। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अख्तर अली जिनका हाल ही में निधन हो गया वह किस खेल के प्रसिद्ध व्यक्ति थे? यानी अख्तर अली साहब का हाल ही में निधन हो गया है। Recently Akhtar Ali was passes away, was the legend of which sports? किस खेल से रिलेटेड है अख्तर अली साहब? सो, अख्तर अली साहब की फोटो ही देख के आप समझ जा समझ गए होंगे। और इस समय इसी खेल का इसी खेल का टूर्नामेंट भी चल रहा है। देखते हैं कौन आंसर देता है। इसी समय इस खेल का एक टूर्नामेंट भी चल रहा है। तो ये टेनिस प्लेयर के क्या थे? एक जबरदस्त खिलाड़ी थे, टेनिस प्लेयर थे। ये क्या थे बेटा? टेनिस प्लेयर थे, बिल्कुल सही है। मौर्य जी, प्रिंस जी, प्रिया जी, ये सही आंसर है, tennis is the right answer. अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, थोड़ा सा स्टैंडर्ड क्वेश्चन है, बिल्कुल सही। आ, मुस्कान जी का भी आंसर सही है, डी डी आ गया है आंसर, डी नहीं है बेटा, बी है, बी आंसर है। अच्छा, आपने नए क्वेश्चन का आंसर दे दिया है क्या? ठीक, तो अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, फटाफट अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। लोकेश प्रजापति जी का भी आंसर टेनिस है, पंकज पाल जी का भी आंसर बी है। और अगला क्वेश्चन ये रहा था, United Nation secretary general Antonio Guterres, ठीक है, संयुक्त राष्ट्र के महानिदेशक कौन है? एंटोनियो गुटेरेस हैं। Appointed whom as his special envoy on climate ambition and solution. Prior to this he was serving as the United Nation special envoy for climate action. कह दो समझ में नहीं आया, और समझ में अगर नहीं आया तो फिर हिंदी में हम आते हैं। संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरेस ने किस जलवायु दूत और समाधान पर अपने विशेष दूत के रूप में नियुक्त किया है? इससे पहले वह जलवायु अभियान के लिए अमेरिकी विशेष दूत रह चुके हैं। फोटो लगी हुई है, फटाफट नाम पढ़ो और आंसर दे दो। और इसका जो सही आंसर है वो मिकेल ब्लूमबर्ग, बिल्कुल सही है, ब्लूमबर्ग, इनकी निजी न्यूज एजेंसी भी है, मिकेल ब्लूमबर्ग, ठीक है, आप माइकल कहेंगे, माइकल ब्लूमबर्ग या Michael Bloomberg is the right answer. So D is the right answer, D is the right answer, D answer सही है बेटा, डी आंसर सही है, इसका सही आंसर है डी, ब्लूमबर्ग साहब हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अभी आपने सुना होगा डब्ल्यूटीओ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के जो चेयरमैन थे उनका नाम था रॉबर्टो अजेबेदो। क्या नाम था? रॉबर्टो अजेबेदो। तो रॉबर्टो अजेबेदो की जगह पर डब्ल्यूटीओ का नया डायरेक्टर जनरल कौन अनाउंस किया गया है? फटाफट बताएंगे, फटाफट बताएंगे। Who has been chosen as the next Director General of the World Trade Organization by succeeding Roberto Azevedo? फटाफट आंसर दीजिए। सर एग्जाम में लॉन्ग क्वेश्चन को कैसे रीड करते हैं, टाइम कम होता है। देखो अगर आप बैंक का पेपर दे रहे हैं तो घबराने की बात नहीं, उनका पोर्शन वाइज एग्जाम होता है, ठीक है। दूसरा, आपकी रीडिंग स्किल बहुत अच्छी होनी चाहिए और रीडिंग स्किल के लिए आपको कुछ नहीं करना है, छोटा सा काम, बस आधा घंटा सवेरे न्यूज़पेपर पढ़ना है। क्या पढ़ना है? न्यूज़पेपर। जैसे मैं पढ़ रहा हूं फटाफट, कहते हैं ना कि जब जिंदगी और मौत के बीच में लड़ाई होती है तो आदमी की उत्सुकता और एनर्जी का कोई एहसास नहीं होता है, बस वही डेली में जोश चाहिए। सो रॉबर्ट अजेबेदो के बाद विश्व व्यापार संगठन की नई महानिदेशक के रूप में निगोजी ओकोंजो इवेला, नियोजी निगोजी ओकोंजो इवेला जी को नियुक्त किया गया है। आंसर सी बिल्कुल सही है रवि कुमार गुप्ता जी, आंसर बिल्कुल सही है प्रिंस का, मनीषा मैम का आंसर सही है, संजीत सर का आंसर सही है, अविनाश जी का आंसर सही है, रवि कुमार गुप्ता जी का आंसर सही है, आप सभी के आंसर सही हैं, आप सही। इबेला, बिल्कुल बाबूजी इबेला। और बाबूजी का डायलॉग हम फिर से बता दें, जिसको काट ना सके चाकू उसको काटे बाबू, बाबू नाम है हमारा। सो सी आंसर है, वेल डन, वेल डन मेरे भाई, वेल डन, मार्वलस परफॉर्मेंस, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, Who has been appointed as a managing director of Google Cloud India for its India business? He will succeed Karan Bajwa. Karan Bajwa जी को प्रतिस्थापित करके किसको भारत में गूगल क्लाउड का मैनेजिंग डायरेक्टर बनाया गया है? राजेश या विक्रम या पवन या अनीस या सीपी गुरनान? फटाफट आंसर देंगे, क्या आंसर होगा? विक्रम सिंह बेदी आंसर होगा। फोटो लगी है मेरे भाई, फोटो लगी है। नाम कैसे रहते हैं, नाम कैसे रहते हैं, कोई दिक्कत नहीं, जिंदगी में बस एक चीज होना चाहिए, हंसते हंसते सिलेक्शन लेना, और वो चाहे जैसे ले लो, ठीक है। बेदी आंसर दे दिया, मेरे शेरों ने आंसर दे दिया है, Bedi B is the right answer. और मनीषा मैम हंस रही हैं, बिल्कुल हंसने का अधिकार है, एंजॉय योरसेल्फ, बिल्कुल हंसते रहो, खिलखिलाते रहो, चहकते रहो और आंसर देते रहो और लाइक करते रहो और शेयर करते रहो। तो विक्रम सिंह बेदी जी, विक्रम सिंह बेदी की अगर हम बात करें तो विक्रम सिंह बेदी को managing director of Google Cloud India for its India business appoint कर दिया गया है हाल ही में, ठीक है। सो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है। विक्रम सिंह बेदी, प्रिया कुमारी ने आंसर दे दिया, सुमित कुमार सर ने, मनीष कुमार जी ने, पंकज पाल जी ने, सभी ने आंसर दे दिया है। और अगला क्वेश्चन ये रहा, क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है, घबराना नहीं, यही प्रैक्टिस को परफेक्ट करेगा। देखते हैं कौन आंसर देता है। संजीत धांगी जी का भी बेदी सर आंसर आ गया है, सबका आंसर बी आ गया, well done, well done, well done, marvellous. और मनीषा कुमारी मैम का भी आंसर बी आ गया है, वेल डन। अवनीश अविनाश, अविनाश का भी आंसर बी आ गया है, महेश कुमार जी का भी आंसर बी आ गया है, बहुत बढ़िया। महेश मालवीय जी का भी आंसर बी है, सत्येंद्र कुमार जी का भी बी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, पहले क्वेश्चन सुनिए, पहले क्वेश्चन सुनिए। दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति का राष्ट्रपति का नाम है मून जे इन। क्या नाम है? मून जे इन। दक्षिण कोरिया कोरिया के राष्ट्रपति का नाम क्या है? मून जे इन के नेतृत्व में दक्षिण कोरिया सरकार ने 2030 तक देश में दुनिया का सबसे बड़ा दुनिया का सबसे बड़ा अपतटीय पवन ऊर्जा संयंत्र बनाने की योजना को मंजूरी दे दी है। उसी संदर्भ में टीसीएस क्वेश्चन है भाई, टीसीएस क्वेश्चन है, टीसीएस क्वेश्चन है। उसी संदर्भ में बताइए कि वर्तमान में दुनिया का सबसे बड़ा अपतटीय पवन ऊर्जा संयंत्र किस देश में है? और आंसर पहले ही दे दिया है सुभाष सुभाष कुमार ने यूके दे दिया है, अविनाश कुमार ने डी आंसर दे दिया है और मोहम्मद साहिल ने जापान आंसर दिया है, शुभम ने चाइना आंसर दिया है। बता दें 2030 में विश्व का सबसे बड़ा पवन ऊर्जा वाला कार्यक्रम स्टार्ट होगा साउथ कोरिया में, और इस समय सबसे बड़ा कार्यक्रम है ब्रिटेन में। कहां पे है? Britain is the right answer, Britain is the right answer. और अगर हम ब्रिटेन की बात करें तो इसका नाम है हार्नेस वन। क्या नाम है? ब्रिटेन में इस समय जो पवन ऊर्जा का सबसे बड़ा जो संयंत्र लगा है उसका नाम है हार्नेस वन। क्या नाम है बेटा? हार्नेस वन, हार्नेस वन, ठीक है, हार्नेस वन, उसका नाम है हार्नेस वन, ठीक। तो आंसर है ब्रिटेन, आंसर ब्रिटेन है बेटा, आंसर ब्रिटेन है। फटाफट आंसर दीजिए, आंसर ब्रिटेन है, फटाफट आंसर दीजिए। हार्नेस वन वर्तमान में दुनिया का सबसे बड़ा अपतटीय पवन फार्म ब्रिटेन के हार्नेस वन है, जिसकी क्षमता 1.12 गीगावाट है, जिसकी क्षमता 1.12 गीगावाट है, ठीक है। तो राष्ट्रपति मून जे इन ने दक्षिण कोरिया में 2030 तक सबसे बड़ा पवन ऊर्जा संयंत्र बनाने की मंजूरी दे दी है। अगला क्वेश्चन ये रहा, रिसेंटली ये क्वेश्चन शायद हम लोग कर चुके हैं, I am sorry, यानी कि जो फर्स्ट डीप वाला, इसको फिर से कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। हाल ही में किस देश ने पर्याप्त हरी ऊर्जा का उत्पादन और भंडारण करने के उद्देश्य से दुनिया का पहला ऊर्जा द्वीप बनाने की घोषणा की है? तो स्वीडन या फिनलैंड या डेनमार्क या नॉर्वे या ग्रीनलैंड। अभी आपको मैंने पढ़ाया है, अभी पढ़ाया है, मेरा गलत हो गया, कोई बात नहीं मनीषा मैम, कोई दिक्कत नहीं। Sir explain about United States. United States America की अगर हम बात करें तो ये अमेरिका सभी नहीं जानते देश है। यहाँ पे भी हाल में राष्ट्रपति चुनाव हुए, जहां पे राष्ट्रपति जो बाइडेन जी को चुना गया है और उपराष्ट्रपति कमला हैरिस जी को चुना गया। यहाँ की जो करेंसी है उसका नाम है डॉलर। और अगर बात करें तो राजधानी का नाम है वॉशिंगटन डीसी। क्या नाम है? वॉशिंगटन डीसी, ठीक है। Denmark is the right answer, Denmark is the right answer, well done. ये क्वेश्चन हम लोग कर चुके हैं। डेनमार्क से एडिशनल खबर मिल गई है, डेनमार्क से एडिशनल खबर मिल गई है और वो है डेनमार्क। डेनमार्क में कोपेनहेगन, क्या नाम है? कोपेनहेगन। डेनमार्क की राजधानी का नाम है कोपेनहेगन और यहाँ की मुद्रा का नाम है डेनिश क्रोन। और अगर बात करें तो यहाँ के प्रधानमंत्री हैं मेटे फ्रेडरिकसेन, मेटे फ्रेडरिकसेन, ठीक है। ये तीन खबर यहां से नई आई हैं जो मैंने आपको एक्सप्लेनेशन में बता दी है, ठीक है। सो 27 क्वेश्चन से तीन एडिशनल खबर मिली है। सबसे पहला, राजधानी डेनमार्क की कोपेनहेगन है, मुद्रा डेनिश क्रोन है और प्रधानमंत्री का नाम है मेटे फ्रेडरिकसेन, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन बहुत दमदार है, ज्यादा चर्चा में था, जबरदस्त चर्चा में था ये क्वेश्चन, जबरदस्त चर्चा में था ये क्वेश्चन। देखते हैं कितने लोग आंसर देते हैं इस क्वेश्चन का, फटाफट देखिए कितने लोग आंसर देते हैं इस क्वेश्चन का, देखते हैं कितने लोग आंसर देते हैं। फटाफट फटाफट मेरे भाइयों, फटाफट एनर्जी को बूस्ट अप करना है और चाहे जैसे चले, आज current affairs की मैराथन चलेगी, current affairs की मैराथन। मेरे क्वेश्चन आपके लिए जबरदस्त होंगे और आंसर देने मजा ना आए तो आप कह दीजिएगा।
वर्ल्ड बैंक एंड आईएमएफ का हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी, बिल्कुल सही है। और वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ की बात करें तो ये वर्ल्ड बैंक जो पैसा देता है डेवलपमेंट के लिए देता है और आईएमएफ जो पैसा देता है वो फॉरेन ट्रेड के लिए देता है। आईएमएफ में 190 देश सदस्य हैं और वर्ल्ड बैंक में भी 189 सदस्य हैं, ठीक है। और अगर Georgia, Kristalina Georgieva, Kristalina Georgieva IMF की चेयरमैन है जो बेलारूस से आती हैं। सो अगला क्वेश्चन आपके सामने आ गया है, हाल ही में केंद्र सरकार ने किस राज्य में पांचवें टाइगर रिजर्व के विकास की अनुमति दी है? और आंसर यहां दे दिया है। सर आपकी क्लास कब तक चलेगी? मात्र इस इस हफ्ते के सभी current affairs में करा दूंगा, मुश्किल से आधा से पौन घंटा और चलेगी। फटाफट हम सब क्वेश्चन कर लेंगे, जितने जल्दी आप आंसर देंगे उतने जल्दी हम आंसर लगा पाएंगे। तो Tamil Nadu is the right answer, Tamil Nadu सही है। जो फिफ्थ सामने लिखा हुआ है बेटा, Tamil Nadu gets its fifth tiger reserve, पांचवा टाइगर रिजर्व तमिलनाडु को मिल गया है। तमिलनाडु को पांचवा टाइगर रिजर्व मिल गया है। यह टाइगर रिजर्व मेघामलाई और श्री बिल्लुथु श्री बिल्लुपुथुर ग्रिजल्ड स्केरेल वन्य जीवन अभ्यारण्य में शामिल होगा। और इसके पहले जो चार हैं, इसके पहले के जो चार हैं उनका नाम है अन्नामलाई, कलक्कड़ और मुंडनथरे और सत्यमंगलम। और हाल ही में तमिलनाडु में एक एक त्योहार मनाया गया है, हाल ही में तमिलनाडु में एक त्योहार मनाया गया है, उस त्योहार का नाम है थिपुसुम, थिपुसुम उत्सव। कौन सा? थिपुसुम उत्सव हाल ही में कहां पे मनाया गया है? तमिलनाडु में ही मनाया गया है। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, भारत का पहला थंडर स्टॉर्म रिसर्च टेस्टेड किस राज्य में स्थापित करने की योजना है? सिट सर ये बोलिए बागे बिल्लियां दा की करेंगी बताना। अच्छा, हम लोग ये बिल्लियों क्या करेंगे भैया, इनको बचाना बहुत जरूरी है, संरक्षण करना है, ठीक है। पोंगल कह दिया है, फर्स्ट टाइगर रिजर्व एमपी को मिला था क्या? ओके, फिर आया सर ये बिल्लो बागे बिल्लिया दा के करेंगे बताना। अरे भैया इनके रहने से जंगल सुरक्षित रहेगा, हमारा पर्यावरण सुरक्षित रहेगा। और आंसर अगले क्वेश्चन का आ गया है, अगले क्वेश्चन का आंसर प्रिंस ने उड़ीसा दे दिया है और राम्या जी ने भी उड़ीसा दे दिया है और विनीत सिंह जी ने भी उड़ीसा दे दिया है और राम्या जी ने फिर उड़ीसा लिखा है और अंजनी ने भी सी लिखा है। डी आंसर है बेटा Orissa, Orissa is the right answer. हाल ही में थंडर स्टॉर्म टेस्टेड सेंटर कहां पे स्थापित किया जा रहा है? Thunder storm research tested centre Orissa के बालासोर। कहां पे किया जा रहा है? उड़ीसा के बालासोर में किया जा रहा है, बालासोर, उड़ीसा के बालासोर में किया जा रहा है, ठीक है, उड़ीसा के बालासोर में किया जा रहा है ये सेंटर स्थापित, ठीक है। और उड़ीसा की बात करें तो यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं, मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री की अगर हम बात करें तो मुख्यमंत्री का नाम है नवीन पटनायक। क्या नाम है बेटा? नवीन पटनायक। पटनायक साहब इसके मुख्यमंत्री हैं। और गवर्नर यानी राज्यपाल, राज्यपाल की अगर हम बात करें तो गणेशी लाल हैं, श्री गणेशी, गणेशी लाल, ठीक है, श्री गणेशी लाल हैं। और अगर हम फेमस डांस की बात करें तो ढाल खाई, क्या है बेटा? ढाल खाई, ढाल खाई यहाँ का प्रमुख नृत्य है। तो उड़ीसा की बात हम लोग कर चुके हैं और अगले क्वेश्चन पे अब हम लोग आ गए हैं। राष्ट्रीय बागवानी मेला एनएचएफ 2021 किस शहर में आयोजित किया जाएगा? फटाफट आंसर दीजिए। राज्य बागवानी मेला कहां आयोजित किया जाएगा? राज्य बागवानी मेला कहां पे आयोजित किया जाएगा? बेंगलुरु, कोलकाता, हैदराबाद, चेन्नई या मुंबई? फटाफट आंसर दीजिए। नवीन पटनायक बिल्कुल सही है मौर्य जी, बिल्कुल सही है। मुस्कान ने नवीन पटनायक नाम दे दिया है। नवीन चंद्र पटनायक बिल्कुल सही है, बिल्कुल ठीक है प्रिया जी। और डी आंसर दिया है, डी आंसर दिया है। इधर ही हेलो चल रहा है सर, यहाँ पे हाय हेलो चल रहा, कोई दिक्कत नहीं मेरे भाई, बस एंजॉय करो, आंसर दो, फटाफट आंसर दो, हंसते हंसते तो पढ़ा जाता है। और आंसर पहला आ गया है बेंगलुरु, क्या आंसर आ गया है? नेशनल हॉर्टिकल्चर फेस्टिवल या नेशनल हॉर्टिकल्चर फेयर एनएचएफ 2021 कहां पे ऑर्गेनाइज किया गया है? 2021 में बेंगलुरु में। कहां पे किया गया है बेटा? Bengaluru is the right answer, Bengaluru बिल्कुल सही आंसर है। और अगर हम बात करें बेंगलुरु तो इसे वर्चुअल मोड में ऑर्गेनाइज किया गया है। कैसे किया गया है? वर्चुअल मोड में ऑर्गेनाइज किया गया है। और यहां पे एनएचएफ 2021 की थीम है horticulture for startup, horticulture for startup and stand up India. क्या है? Horticulture, horticulture, horticulture for startup and stand up India इसकी थीम है। लिख लो सब लोग, थीम क्या है? Horticulture startup and stand up India इसकी थीम है। और अगर हम बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं उनका नाम है बी एस येदियुरप्पा। क्या नाम है? कर्नाटक के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा है। गवर्नर का नाम है वजुभाई बाला। और फेमस डांस है डोलू कुंतिया। क्या है famous dance? Dolu Kuntiya, famous dance है डोलू कुंतिया। ठीक है सर, आप बहुत अच्छे एक्सप्लेन करते हो, करती मैम जैसे, अच्छा कृति मैम जैसे, okay okay okay. So Kriti ma'am के लिए भी वेल डन है from my side. Kriti ma'am अच्छा पढ़ाती हैं, बहुत अच्छा पढ़ाती हैं, ठीक है। सो भावना सिंह ने भी आंसर ए दे दिया है। अगला आपके लिए ऑप्शन ये रहा, हाल ही में किस देश ने सहतूत बांध के निर्माण के लिए भारत के साथ समझौता किया है? अभी हाल ही में चर्चा में था सहतूत डैम। कौन सा डैम? सहतूत डैम चर्चा में था हाल ही में, सहतूत डैम चर्चा में था। तो हाल ही में किस देश ने सहतूत बांध के निर्माण के लिए भारत के समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? What I explain, Prince Bhatt, thank you very much, thank you, thank you, thank you all, thank you. Mary सहमत हूं, आप अच्छा एक्सप्लेन करते हो, थैंक यू बाबूजी, thank you, thank you. Mohammad Sahil A, Afghanistan answer आ गया है। अगला क्वेश्चन अफगानिस्तान आंसर देना शुरू कर दिया है बी एस येदियुरप्पा, ठीक है, well done, well done Priya Kumari ji, A answer Afghanistan आ गया है। अफगानिस्तान, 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 अफगानिस्तान में भारत दूसरा बांध बनाने जा रहा है जिसका नाम है सहतूत। क्या नाम है? सहतूत। और इसके पहले 2016 में, 2016 में एक और बांध बन चुका है जिसका नाम है सलमा बांध। अफगानिस्तान में जिसे सलमा बांध कहा जाता है और भारतीय इसे कहते थे मैत्री बांध। क्या कहते थे बेटा? मैत्री बांध, ठीक है, भारतीय तरफ से मैत्री बांध कहा गया था 2016 में, और अफगानिस्तान की तरफ से सलमा बांध कहा गया था। तो जो सहतूत बांध है वो किसके साथ ऑर्गेनाइज हो रहा है? सहतूत बांध अफगानिस्तान के साथ। किसके साथ? अफगानिस्तान के साथ। वेल डन, बहुत बढ़िया सलमा, बिल्कुल प्रिंस सर बिल्कुल सही आंसर दिया है। अफगानिस्तान, बाबूजी आंसर बहुत अच्छा है। राकेश ने भी आंसर अच्छा दिया है। ई कैपिटल, कैपिटल काबुल है, ठीक है। अफगानिस्तान की राजधानी काबुल है। राष्ट्रपति का नाम अशरफ गनी है। अफगान वहां की मुद्रा है, अफगानी मुद्रा, अफगानी मुद्रा है। और वहां की आधिकारिक भाषाएं पश्तो और दारी है। क्या है? वहां की आधिकारिक भाषाएं पश्तो और दारी है, ठीक है, पश्तो और दारी। और नरेंद्र चौधरी सर आ गए, good evening, good evening, good evening. Share मार दो एक बार, लाइक मार दो एक बार, सब्सक्राइब मार दो एक बार, धुआंधार बल्लेबाजी करो। India Afghan, yes yes Preeti ma'am, E answer is the right answer. Sumit sir आपका आंसर बिल्कुल सही है। एक बार लाइक शेयर मार दो मेरे भाई, लाइक शेयर मार दो ताबड़तोड़। सोहरा, प्रिंस ने लिखा है सोहरा, तेरा रे मका, ठीक है। आ, राजपूत सर हम समझ नहीं पाए इसको मतलब, लेकिन ठीक है कोई दिक्कत नहीं। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। स्काई स्काई रूट एरोस्पेस ने विक्रम रॉकेट पर अपनी परिचालन कक्षाओं में छोटे उपग्रहों को ले जाने के लिए किस कंपनी के साथ, किस कंपनी के साथ अंतरिक्ष में टैक्सी शुरू के करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो अंतरिक्ष में टैक्सी कौन सी कंपनी प्रोवाइड करने जा रही है? फटाफट आंसर देंगे और सौ पार करने वाला है। फटाफट शेयर मार दो भाई, फटाफट शेयर मार दो। Good evening Prashant Mishra sir, share मार दो, शेयर मार दो, लाइक कर दो फटाक से। सौ क्रॉस करके फिर खेलेंगे। लो कम हो गए भाई, कम करवा दिए, सौ करो फटाफट। मार दिए sir like share, well done बाबू, वेल डन, मार दिए सर लेक्स, ठीक है। तो इसका जो आंसर है वो है बिल्कुल सही है, Bellatrix aerospace, Bellatrix, Bellatrix aerospace हाल ही में टैक्सी, अंतरिक्ष में टैक्सी प्रोवाइड करने जा रही है बेलाट्रिक्स एरोस्पेस, ठीक है। बेलाट्रिक्स एरोस्पेस की बात करें तो अंतरिक्ष में टैक्सी, अंतरिक्ष में टैक्सी जो उपलब्ध कराएगी वो बेलाट्रिक्स कंपनी कराएगी, ठीक है। और बेलाट्रिक्स की अगर हम बात करें तो स्काई रूट द्वारा विकसित किए जा रहे लॉन्च वाहनों की विक्रम श्रृंखला के ऊपरी चरण में बेलाट्रिक्स एरोस्पेस द्वारा विकसित किए जा रहे हैं ऑर्बिट ट्रांसफर वाहन ओटीवी। ओटीवी का फुल फॉर्म लिख लो पहले फटाक से, ओटीवी का फुल फॉर्म लिखो, ऑर्बिटल ट्रांसफर व्हीकल, ठीक है, ऑर्बिटल ट्रांसफर व्हीकल अंतरिक्ष में टैक्सी उपलब्ध कराएगी। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, स्कूली स्तर पर माध्यमिक कक्षाओं में विज्ञान की शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य ने मेधावी छात्रों के लिए मुख्यमंत्री विज्ञान प्रतिभा परीक्षा को मंजूरी दी है? फटाफट आंसर देंगे। प्रशांत मिश्रा एवरीवन, सभी की तरफ से आपका स्वागत है, मैं आपका इस्तकबाल करता हूं। अंश अजमेरा, एलन मस्क के बारे में बताइए प्लीज। एलन मस्क की अगर बात करें तो अभी हाल ही में ब्लूमबर्ग रिपोर्ट के अनुसार, ब्लूमबर्ग रिपोर्ट के अनुसार ये वर्ल्ड के सबसे ज्यादा पैसे वाले व्यक्ति बन गए हैं। इन्होंने जो बेजेफ, जो बेजेफ को पछाड़ा है। और अगर हम बात करें तो स्पेस एक्स कंपनी या टेस्ला कंपनी के मालिक हैं। इन्होंने भारत में भी, भारत में भी बेंगलुरु में अपनी इकाई को स्थापित कर दिया है, जिनका नाम है एलन मस्क। एलन मस्क से कल ही एक क्वेश्चन पूछा गया, इनका वो आ, क्या कहते हैं इंटरव्यू आ रहा था, इनमें पूछा गया इतनी सारी कंपनियों को आप मैनेज कैसे करते हैं। इनका आंसर था कि कंपनियां होंगी तो मैनेज अपने आप हो जाएंगी। स्कूली स्तर पर माध्यमिक कक्षाओं में विज्ञान की शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए दिल्ली सरकार, कौन सी सरकार? दिल्ली। प्रशांत मिश्रा सर ने लिखा है प्रणाम, प्रणाम मेरे भाई प्रणाम। दिल्ली आंसर आना शुरू हो गया, बिल्कुल सही आंसर है Delhi. Delhi is the right answer. So Delhi सरकार ने अपने यहाँ के छात्रों को जो विज्ञान में इंटरेस्टेड होते हैं, कक्षा नौ से बारह की बात करें तो उनके लिए क्या दे दिया, उनके लिए छात्रवृत्ति योजना शुरू कर दी और पांच हजार रुपए, कितने रुपए? Five thousand rupees, five thousand rupees छात्रवृत्ति की बात करें तो पांच हजार रुपए छात्रवृत्ति देने की घोषणा की है, ठीक है। और सीईओ ऑफ अमेजॉन, बिल्कुल ठीक है, एनडी है, एनडी जैसी, यस बिल्कुल, यस सुमित कुमार एनडी जैसी को हाल ही में सीईओ बना दिया गया अमेजॉन का, बिल्कुल सही है। पांच हजार रुपए प्रिंस भट्ट बिल्कुल सही है, कोमल मैम दिल्ली सरकार बिल्कुल सही है, दिल्ली नाइन पिक्चर आ गई याद, खान साहब को पिक्चर याद आ गई, दिल्ली नाइन, ठीक है, ओके। प्रणाम सर, प्रणाम प्रशांत सर, प्रणाम। आंसर देना है अब आपको दिल्ली, मुस्कान जी का आंसर है, आरती जी का आंसर भी है दिल्ली, आरती बिल्कुल ठीक है। आगे अगला क्वेश्चन हम लोग पहुंचते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, लाइव एक्शन श्रेणी में तिरानवे अकादमी पुरस्कार के लिए किस भारतीय लघु फिल्म को शॉर्टलिस्ट किया गया है? फटाफट फटाफट आंसर देंगे, फटाफट। लाइव एक्शन श्रेणी में, सांस ले लें, लाइव एक्शन श्रेणी में तिरानवे अकादमी पुरस्कार के लिए किस भारतीय लघु फिल्म को शॉर्टलिस्ट किया गया है? The E, the parent, Bittu, the human voice, the child choir. फटाफट बताइए इसका आंसर क्या है। बहुत ही अच्छा पढ़ाते हो, thank you, thank you Prashant, thank you, thank you. ये सब आशीर्वाद है मेरे बच्चों का और सरस्वती माता का कि मैं दोबारा से विस्फोटक बल्लेबाजी कर पा रहा हूं, ठीक है। सो पढ़ाया तो दस साल है लेकिन दोबारा बल्लेबाजी कर रहे हैं विस्फोटक तरीके से, ये बहुत अच्छी बात है। सो आंसर आ गया बिट्टू, बहुत बढ़िया आंसर सबसे पहला दे दिया है बिट्टू, सी आंसर दे दिया है। और सी आंसर किसने दिया है सबसे पहले? सबसे पहला आंसर आया है अंश अजमेरा सर का, सबसे पहला आंसर अज, अंश अजमेरा सर का आया है। Well done Komal ma'am, C answer सही है। गंजन सर का भी सी है, गजानन सर का सी है, सोनू जी का भी हाय सर, बिट्टू बिल्कुल सही है, Dinesh sir, Komal ma'am C answer सही है, मनीष कुमार सी आंसर सही है, राकेश द ह्यूमन वॉइस बिल्कुल सही, और मोहम्मद एजाज जी का आंसर सी है। और अगर बात करें रानी कुमारी, बिट्टू आंसर बिल्कुल सही है बेटा, all of Komal ma'am, Sumit sir सभी का आंसर सही है, Bittu is the right answer. Bittu को शॉर्टलिस्ट किया गया है, किसको शॉर्टलिस्ट किया गया है? बिट्टू को। किसको? बिट्टू को। भारतीय लघु फिल्म बिट्टू को लाइव एक्शन श्रेणी में तिरानवे में अकादमी पुरस्कार के लिए चुना गया है। भारत की आधिकारिक ऑस्कर प्रविष्टि जलीकट्टू अंतरराष्ट्रीय पिक्चर फिल्म शॉर्टलिस्टेड में शामिल होने में विफल रही है। जलीकट्टू जो बहुत फेमस थी वो शॉर्टलिस्टेड नहीं हो पाई है।
बिट्टू पहले दौर के मतदान में दस उम्मीदवारों में उभर के सामने आई है, ठीक है। तो दस टॉप टेन में बिट्टू को रखा गया है। और अगला क्वेश्चन ये रहा, फटाफट, सुरक्षित इंटरनेट दिवस, सिक्योर इंटरनेट डे, सिक्योर या सेफर इंटरनेट डे कब ऑर्गेनाइज या कब मनाया जाता है? फटाफट आंसर दीजिए, सेफर इंटरनेट डे कब मनाया जाता है? सेफर इंटरनेट डे कब मनाया जाता है? फटाफट आंसर दीजिए भाई, सेफर इंटरनेट डे कब मनाया जाता है? सेफर इंटरनेट डे कब मनाया जाता है? सर आभार आपका प्रशांत, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। कहते हैं कि एक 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 छात्र के अंदर जो होना चाहिए वो आपके अंदर है, और मैं भी आपको सल्यूट करता हूं आपके सम्मान के लिए, ठीक है। तो फटाफट, ये क्लास डेली किस टाइम होती है? सर ये डेली क्लास नहीं है, मैं वीकली, गायत्री मैम मैं वीकली क्लास लेने आऊंगा आपके वाईफाई पे, और चार बजे ही क्लास होगी डेली, मतलब हर वीकेंड पे, ठीक है। सो वीकेंड पे आपकी क्लास होगी, आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। बस आप हमारे चैनल वाईफाई को सब्सक्राइब कर दीजिए, आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा, ठीक है। नौ फरवरी आंसर आ गया है, नौ February is the right answer. Akash Kumar ने नौ फरवरी आंसर दिया है और नौ February is the right answer. नौ फरवरी की अगर बात करें तो सेफर इंटरनेट डे नौ फरवरी को मनाया जाएगा। सुरक्षित इंटर, इंटरनेट दिवस नौ फरवरी को मनाया जाता है और यह फरवरी के दूसरे सप्ताह के दूसरे दिन हर वर्ष मनाया जाता है। इस बार नौ फरवरी को मनाया गया है और यह हर साल फरवरी के दूसरे सप्ताह के दूसरे दिन मनाया जाता है, ठीक है। ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, किस क्षेत्र ने, किस केंद्र सरकार ने किस तटीय राज्य में इसे मत्स्य हब बनाने के लिए चार सौ करोड़ रुपए के निवेश की घोषणा की है? ठीक है, ठीक है, ठीक है, well done, well done. Trolling army, trolling army ने सी आंसर दिया है, बहुत बढ़िया। आपके नाम हमें बहुत अच्छे लगे, आपके नाम बहुत अच्छे हैं, बहुत बढ़िया। विशाल सर का आंसर ए है, अंश कुमार जी का भी आंसर ए है, ट्रोलिंग आर्मी आंसर ए है, नंदिता साहनी ने नाइस लिखा है, thank you very much, thank you, thank you very much. Tamil Nadu, Prince, Prince ji ने आंसर कहा है तमिलनाडु। फिर से समझ लो, पढ़ लो अच्छी तरह से, बहुत आसान क्वेश्चन है। और आंसर सुमित कुमार सर ने दे दिया है गोवा, तमिलनाडु दे दिया प्रिंस सर ने सी, सोनू सिंह ने सी आंसर तमिलनाडु दे दिया है, ए आंसर भी दे दिया है विशाल खबरी सर ने Kerala. Okay sir, your most welcome, thank you, thank you, thank you, thank you. और Goa answer is the right answer, सही आंसर गोवा है बेटा, सही आंसर गोवा है चार सौ करोड़ के साथ। गिरिराज सिंह, मंत्री का नाम सुनोगा, गिरिराज सिंह, नाम सुना है सबने, गिरिराज सिंह जी, गिरिराज सिंह जी, मैं हिंदी में लिख रहा हूं। गिरिराज सिंह ने चार सौ करोड़ रुपए का मत्स्य हब बनाने का अलॉटमेंट दिया है गोवा को। किसको दिया है बेटा? गोवा को दिया है। बिट्टू बिल्कुल सही है, मौसमी खान जी बिट्टू बिल्कुल सही है।
जिसे काट ना सके चाकू से काटे बाबू। बाबूजी आंसर तमिलनाडु नहीं गोवा है बेटा, इसका आंसर गोवा है, ठीक है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। गोवा की अगर बात करें तो गोवा के चीफ मिनिस्टर का नाम प्रमोद सावंत है। क्या नाम है? प्रमोद सावंत है। और यहाँ का जो राज्यपाल है वो राज्यपाल महाराष्ट्र के हैं जिनका नाम है कोश्यारी, भगत सिंह कोश्यारी। और गोवा का प्रमुख डांस ढालो है। क्या है? ढालो। Dhalo is the famous dance of Goa. Goa से रिलेटेड एक डांस मैंने बता दिया है, ढालो। क्या बता दिया है? ढालो। चाकू वेस्ट बंगाल, बहुत बढ़िया। गोवा, रानी कुमारी जी ने गोवा आंसर दे दिया है। कोमल मैम ने हंस के नाम के ऊपर हंस के जाहिर कर दिया है कि बहुत बढ़िया सर, पहले आंसर दिया तो भी नहीं नाम लिया sir, sorry Shubham, sorry sorry sorry, मैं माफी मांगता हूं भाई, नहीं देख पाते हैं, तेजी से ऊपर चला जाता है और क्वेश्चन भी पढ़ना होता है, आंसर ही बताना होता है, अगर हम कभी मिस कर दें तो इसके लिए हमें माफ कर दीजिएगा, बट आप हमारे लिए उतने ही इंपॉर्टेंट है जिनका हमने नाम लिया, तो आप हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। You are a most most important for me. एक एक सिंगल स्टूडेंट बेटा बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। सो, अगला क्वेश्चन आपके सामने आ गया, केंद्रीय बजट के अनुसार, अभी जो बजट आया है, केंद्रीय बजट के अनुसार भविष्य निधि अंशदानों पर कर मुक्त ब्याज की सीमा क्या है? अगर आप पीएफ, देखो हम बता दें, अभी अनाउंसमेंट किया था कि पीएफ पे लोग पीएफ में ज्यादा निवेश करते क्योंकि यहाँ पे ब्याज क्या मिलता था, ज्यादा मिलता था, ठीक है। तो यहाँ पे जो ब्याज मिलेगा उस ब्याज में कितने लाख रुपए तक टैक्स लगेगा, नहीं लगेगा, यानी टैक्स फ्री है कितने लाख तक, और उसके बाद टैक्स लगेगा। सो वाह बाबू, ठीक है, बहुत बढ़िया। प्रशांत सर भी हंस रहे हैं, वाह बाबू। महेश कुमार सर ने आंसर भी दिया 3.8 लाख। नहीं नहीं, अब नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया मेरे भाई। केंद्रीय बजट के अनुसार भविष्य निधि अंशदानों पर कर मुक्त ब्याज की सीमा क्या है? फटाफट आंसर दीजिए। As per as per the union budget what is the limit of tax free interest on provident fund contribution? और इसके लिए अगर आप देखो तो जब सीता निर्मला सीतारमण जी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी तो एबीपी न्यूज, आपने सुना होगा एबीपी न्यूज आता है, एबीपी न्यूज के पत्रकार ने उनसे दोबारा ये क्वेश्चन किया था कि मैडम बताइए, ये समझ नहीं पाए, तो इसका आंसर क्या है? 3.8 लाख, 9.5 लाख, नो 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 नो, ढाई लाख रुपए तक के ब्याज पे कोई टैक्स नहीं है, ढाई लाख रुपए तक के ब्याज पे कोई टैक्स नहीं है। और ढाई लाख के ऊपर अगर आप ब्याज कमाते हो तो आपको देना पड़ेगा टैक्स। क्या देना पड़ेगा? टैक्स। क्या देना पड़ेगा? टैक्स देना पड़ेगा। तो जो अमाउंट है वो कितना है बेटा? ढाई लाख। कितना है? ढाई लाख, ठीक है। अमाउंट कितना है बेटा? ढाई लाख, ठीक है। ढाई lakh is the right answer, ढाई लाख इज द राइट आंसर. तो ईपीएफ और बीपीएफ के योगदान के मामले में केंद्रीय बजट 2021 के अनुसार ईपीएफ और बीपीएफ अंशदान पर कर छूट का लाभ उठाने के लिए ईपीएफ और बीपीएफ दोनों का कुल योगदान वित्त वर्ष में ढाई लाख रुपए से अधिक नहीं होना चाहिए, अदरवाइज आपको ब्याज देना पड़ेगा, आपको टैक्स देना पड़ेगा, सॉरी आपको टैक्स देना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन ये रहा, यूनाइटेड किंगडम ने, ये टीसीएस आधारित क्वेश्चन है। कैसा है? टीसीएस आधारित क्वेश्चन है। देखते हैं कितने लोग इस क्वेश्चन में घूम जाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन थोड़ा स्टैंडर्ड है, समझने वाला है। एक बार शेयर और लाइक मार दो मेरे भाइयों, एक बार शेयर और लाइक मार दो, ताबड़तोड़ बल्लेबाजी, शेयर और लाइक मार दीजिए मेरे शेरों, एक बार शेयर और लाइक मार दो।
क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, फटाफट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। यूनाइटेड किंगडम ने भारतीय प्रधानमंत्री को जून 2021 में होने वाली सैंतालीसवें जी सेवन शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए एक अतिथि के रूप में आमंत्रित किया है। जी सेवन का मुख्यालय कहां पे है? देखते हैं कितने लोग आंसर देते हैं। जी सेवन का मुख्यालय कहां पे है? जी सेवन का हेडक्वार्टर कहां पे? देखते हैं कितने लोग आंसर देते हैं। हेडक्वार्टर पूछा है जी सेवन का, देखते हैं कितने लोग आंसर देते हैं। सी फ्रांस आंसर देना शुरू कर दिया, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, वेल डन। देखते हैं कौन कौन आंसर देता है। सभी ने आंसर आंसर दे दिया, मार दिया आपने सर का चैनल दबाकर। ओके, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बाबू, जबरदस्त मेरे भाई, बहुत बढ़िया। ठीक है, मनीष ने फ्रांस आंसर दिया। सर बजट की पीडीएफ मिल जाएगी? यस मैम, मैंने पढ़ाया है, बजट की पीडीएफ आपको मिल जाएगी, टेलीग्राम चैनल से आपको अवेलेबल हो जाएगी, जी ए जी एस अरविंद शुक्ला। ठीक है, और नहीं तो आप आप हमारा अनअकैडमी का बोल्ट बोल्ट का आप टेलीग्राम चैनल आप अटैच हो जाइए, मैं वहां से आपको भी दे दूंगा। चौदह फरवरी 2019 को पुलवामा में हुए शहीद को भारत मां के उन वीर सपूत सवादो सत सत नमन, जय हिंद। यस गायत्री मैम, जय Hind from my side also. उन सभी वीर जवानों को हम लोग सत सत नमन करते हैं सब मिलके, जिन्होंने पुलवामा में अपनी जान गंवाई। ये भारत के वो वीर हैं जो हमें सुख से सोने देते हैं। ठीक है, सो फटाफट आंसर दो भाई, जी सेवन का हेडक्वार्टर कहां पे है? तो जी सेवन का हेडक्वार्टर कहीं नहीं है, जी सेवन का हेडक्वार्टर कहीं नहीं है। आंसर है नन ऑफ these, answer है नन ऑफ these, answer है नन ऑफ these. Answer क्या है? नन ऑफ these. फटाफट आंसर लगाओ भाई, आंसर नन ऑफ these है। ठीक है, इसका आंसर नन ऑफ these है। जी सेवन की बात कर लें अब, अब किसकी बात कर लें? जी सेवन, तो आंसर है नन ऑफ these. इस बार जहां पे होता है वहीं उसका मुख्यालय माना जाता है उस साल के लिए। इस बार यूनाइटेड किंगडम में हो रहा है तो यूके ही उसका सेंटर होगा। ठीक है, जी सेवन की बात करें, जी सेवन की बात करें, ग्रुप ऑफ सेवन, ये सात, पहले इनकी शुरुआत हुई जी सिक्स से। किससे हुई बेटा? जी सिक्स के साथ इनकी शुरुआत हुई और जी सिक्स उन्नीस सौ पचहत्तर में बना। कब बना? उन्नीस सौ पचहत्तर में जी सिक्स बना। फिर इसके बाद एक देश कनाडा, नाम सुना होगा कनाडा, कनाडा इसमें शामिल हो गया और ये बन गया जी सेवन। क्या बन गया बेटा? जी सेवन बन गया। कनाडा इसमें शामिल हुआ उन्नीस सौ छिहत्तर में। फिर अगर बात करें तो उन्नीस सौ अट्ठानबे, नाइनटीन नाइनटी एट में एक देश जिसका नाम था रसिया, क्या नाम था बेटा? रसिया, रसिया भी इसमें शामिल हो गया और ये बन गया जी एट। क्या बन गया बेटा? जी एट बन गया। लेकिन दो हज़ार चौदह में, दो हज़ार चौदह में रसिया को यहां से हटा दिया गया। क्यों हटा दिया गया? क्योंकि रसिया ने क्रीमिया, क्रीमिया सब लोग जानते हैं, क्रीमिया, क्रीमिया पर कब्जा कर लिया था और क्रीमिया को कहा जाता है बाउल ऑफ ग्रेन्स। क्या कहा जाता है बेटा? बाउल ऑफ ग्रेन्स कहा जाता है क्रीमिया को। क्या कहा जाता है? बाउल ऑफ ग्रेन्स कहा जाता है क्रीमिया को। ठीक है, तो इस समय जो जी सेवन कंट्रीज है उनका नाम है Canada, Italy, Germany, UK, Japan, US और फ्रांस। क्या है? सात देशों का नाम मैंने बता दिया है, Canada, Canada, Italy, Germany, UK, Japan, US, France. ठीक है, ये सात देश हैं। सो आंसर है डी, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, राजीव कपूर जी का हाल ही में निधन हो गया, वो कौन थे? फटाफट बताइए।
राजीव कपूर जी का हाल ही में निधन हो गया, वो कौन थे? फटाफट बताइए। राजीव कपूर जिनका हाल ही में निधन हो गया वो कौन थे? फटाफट। प्रशांत सर ने आंसर दिया है डी। इस वाले क्वेश्चन का आंसर दो। गायत्री बेटा आंसर दो, मुस्कान मैम आंसर दो, फटाफट आंसर। जय हिंद सबको, जय हिंद सर, हम एयरफोर्स में हैं। प्रशांत मिश्रा सर ने कहा हम एयरफोर्स में हैं। बिल्कुल सर, आपको भी सत सत नमन, आप हमारे वीर हैं जिनकी दम पे हम हीरो बन के घूमते हैं। ठीक है, फटाफट आंसर दीजिए। पोएट आंसर दे रहे हैं भैया, राजीव कपूर कपूर खानदान के व्यक्ति हैं। इनकी एक पिक्चर आई थी, इनका नाम था राम तेरी गंगा मैली हो गई। राम तेरी गंगा मैली हो गई, आपने पिक्चर देखी या नाम सुना है? राम तेरी गंगा मैली हो गई के हीरो थे और राज कपूर के पुत्र थे, तो इनका नाम था एक्टर राजीव कपूर। क्या नाम था? ऋषि कपूर के भाई हैं actor Rajiv Kapoor, uncle of Kareena Kapoor. बहुत खुशबू मैम, बहुत सही answer, marvellous answer, marvellous answer दिया है कि अंकल ऑफ करीना कपूर। बहुत सही, बहुत सही। सो इनका आंसर है क्या है? एक्टर। ठीक है, एक्टर। आप लोग ढीले मत पड़ना, मैं अभी थका नहीं हूं मेरे भाई, पूरा जोश बरकरार है। और अगर बात करें तो ऐसे ही जोश में पढ़ने हैं पूरे क्वेश्चन। किस राज्य ने लैंड होल्डिंग की पहचान के लिए 16 डिजिट का यूनिकोड की घोषणा की है? जो यूनिकोड है वो क्या डिजिट का है? 16 डिजिट का। कितने डिजिट का है बेटा? 16 डिजिट का यूनिकोड है। तो किस राज्य ने हाल ही में, अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, किस राज्य ने लैंड होल्डिंग की पहचान करने के लिए 16 डिजिट का यूनिकोड की घोषणा की है? उड़ीसा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, बिहार। फटाफट आंसर दीजिए। सी आंसर आना शुरू हो गया है, उत्तर प्रदेश आंसर दे दिया है। कोमल मैम ने लिखा है यस सर, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। राम्या एम ने भी उत्तर प्रदेश आंसर दे दिया, उत्तर प्रदेश। उत्तर आग लगा देंगे सर के साथ हूं, बिल्कुल बाबू जबरदस्त। लेकिन भाई 100 क्रॉस नहीं करा पाए, 99 पहुंचा दिया, 100 क्रॉस नहीं करा पाए। 77 बच्चे, 80 बच्चे हैं, 100 बच्चे हैं, ये चाहे तो इस सेशन को 1000 पहुंचवा दें। कितना पहुंचा दें? 1000 लाइव पहुंचा दें, बस आपके बिना नहीं होगा। UP, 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 UP is the answer. Bhavna ma'am ने यूपी आंसर दे दिया, महेश कुमार सर ने यूपी आंसर, प्रशांत सर ने ए आंसर दिया, Orissa is not a right answer. Ali भाई आज वैलेंटाइन डे है, ठीक है, okay okay okay. Bhavna ji UP answer, Mahesh Kumar UP, तो बिल्कुल सही आंसर है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश ने हाल ही में लैंड होल्डिंग के लिए 16 डिजिट का 16 डिजिट का 16 डिजिट का कोड जारी कर दिया है, 16 डिजिट का यूनिकोड जारी कर दिया है और उस राज्य का नाम है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश उस राज्य का नाम है। और अगर हम बात करें तो उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है जो गोमती नदी के किनारे है। राज्यपाल का नाम है आनंदीबेन पटेल और मुख्यमंत्री का नाम है योगी आदित्यनाथ। क्या नाम है? योगी आदित्यनाथ। 16 अंकों का यूनिकोड चालू करने का सिस्टम लॉन्च कर दिया है। इस सिस्टम को लॉन्च करने का मुख्य उद्देश्य भूमि विवाद के मामलों की जांच करना, लोगों को धोखेबाजों से बचाना और भूमि की नकली रजिस्ट्री को समाप्त करना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन ये रहा, कर।
किस जिले में 100 फुट ऊंचे झंडे की आधारशिला रखी गई है? गायत्री मैम आपके लिए ये क्वेश्चन है, फटाफट आंसर देंगे। किस जिले में 100 फुट ऊंचे झंडे की आधारशिला रखी गई है? तिरंगा हमारा सबसे प्यारा तिरंगा हमारा। तो तिरंगा जो 100 फुट तिरंगा, 100 फुट ऊंचे तिरंगे की स्थापना किस शहर में की जा रही है? फटाफट आंसर दीजिए भाई, जिसको काट ना सके चाकू उसको काटे बाबू। हेलो प्रशांत भाई को, ओके गुलमर्ग आंसर आ गया है, गुलमर्ग आंसर आ गया है। यूपी गवर्नमेंट आनंदीबेन पटेल, बिल्कुल सही है अंश जी। प्रिंस भट्ट ने गुलमर्ग आंसर दे दिया है, प्रिंस भट्ट गुलमर्ग सी आंसर दे दिया है सोनू सिंह ने, और खुशबू मैम ने भी सी आंसर दे दिया है, अंकित प्रजापति ने भी सी आंसर दे दिया है, कोमल मैम ने भी सी आंसर दे दिया है, अंश अजमेरा सर ने भी आंसर सी दे दिया है, वेल डन। राम्या जी ने भी गुलमर्ग आंसर दे दिया, अभिषेक ने भी आंसर गोरखपुर दे दिया है, गोरखपुर, ओके गोरखपुर नहीं गुलमर्ग, गुलमर्ग लिखा है तो इसका सही आंसर है गुलमर्ग। गुलमर्ग में 100 फुट ऊंचे, गुलमर्ग में 100 फुट ऊंचे झंडे की आधारशिला रखी गई है, ठीक है। ब्रॉडकास्टिंग कंटेंट कंप्लेंट काउंसिल के नए अध्यक्ष पद के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? फटाफट बताओ भाई, फटाफट फटाफट बताओ, फटाफट बताओ। Broadcasting content content complaint council, आप टीवी पे देखते होंगे, अगर आपको किसी कार्यक्रम में दिक्कत है, अगर आपको किसी कार्यक्रम में दिक्कत है तो आप इस जगह पे कंप्लेन कर सकते हैं। सो फटाफट आंसर दीजिए, ब्रॉडकास्टिंग कंटेंट कंप्लेंट काउंसिल के नए अध्यक्ष पद में किसे नियुक्त किया गया है? पानी, ठीक है, किसे नियुक्त किया गया है? तो अगर बात करें तो पल्लवी रावत है आंसर सही, या गीता मित्तल है, या विनीता जैन है, या नन ऑफ दीस है। सो फटाफट आंसर देंगे, आंसर क्या होगा? गीता आंसर दे दिया, गीता प्रिंस भट्ट ने आंसर दे दिया है। एक सेकंड बस आप रुके रहिएगा, मैं पानी ले लूं, बस एक सेकंड, ठीक है, बस फटाफट आंसर आता जाए, आंसर आता जाए। पानी आ गया है क्योंकि गले में तकलीफ हो रही थी। सो फटाफट आंसर दीजिए भाई। ब्रॉडकास्टिंग कंटेंट कंप्लेंट काउंसिल की नई अध्यक्ष किसको बनाया गया है? गीता मित्तल को बनाया गया है। किसको बनाया गया है? गीता मित्तल को बनाया गया है। किसको बनाया गया है? गीता मित्तल को बनाया गया है। अगर फटाफट फटाफट आंसर देते जाइए, आंसर बी है बेटा, आंसर बी है, आंसर बी है। फटाफट फटाफट, ब्रॉडकास्टिंग कंटेंट कंप्लेंट काउंसिल के नए अध्यक्ष पद पर किसे नियुक्त किया गया है? गीता मित्तल को नियुक्त किया गया है। आंसर क्या है? गीता मित्तल। सर आप कहां से हैं? हम बेटा भारतीय हैं और आप सभी के दिल में रहते हैं। जमीन के हर जर्रे को आफताब कर देंगे, गुलशन के हर फूल को गुब्बार कर देंगे। और इसके बाद क्या लिखा है इन्होंने?
एक पल भी ना रह सकोगे हमारे बिन, आपकी आदत को खराब कर देंगे। ओके दीपक वर्मा सर, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, लेकिन पढ़ाई पे, पढ़ाई पे फोकस करना है मेरे भाई। तो आंसर है गीता मित्तल, ठीक है। किस राज्य ने नौ दिवसीय काला घोड़ा महोत्सव आयोजित किया है? किस, किस राज्य में, किस राज्य में, किस राज्य में या किस जिले में? किस राज्य की जगह लिख दो जिला, क्या लिख दो जिला, ठीक है जिला। किस जिले में काला घोड़ा यानी किस राज्य में नौ दिवसीय काला घोड़ा कला महोत्सव आयोजित किया गया है? नौ दिवसीय, नौ दिवसीय कला महोत्सव काला घोड़ा कहां पे आयोजित किया गया है? फटाफट आंसर दीजिए भाई, फटाफट आंसर दीजिए, फटाफट आंसर। मुंबई आंसर आ गया, प्रिंस भट्ट ने आंसर दे दिया है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। मुंबई आंसर आ गया है, Mumbai is the right answer. Prince sir का भी आंसर मुंबई है। सर मैंने पहली बार क्लास में आई हूं, बहुत अच्छा लगा, well done, thank you, thank you, thank you, thank you Gayatri ma'am, thank you very much. और अगर बात करें तो Mumbai answer is the right answer. Mumbai में ही काला घोड़ा कला महोत्सव का आयोजन किया गया है। कहां पे किया गया है? मुंबई। मुंबई में ही काला घोड़ा कला महोत्सव का आयोजन किया गया है। सो मुंबई में नौ दिवसीय काला घोड़ा कला महोत्सव का आयोजन किया गया है। नौ दिवसीय कार्यक्रम काला घोड़ा कला महोत्सव छह फरवरी से शुरू होकर चौदह फरवरी तक समाप्त होने वाला है। काला घोड़ा कला महोत्सव की शुरुआत 1999 में हुई थी। कब हुई थी बेटा? 1999 में। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, ट्विटर इंडिया की चीफ महिला पद से इस्तीफा किसने दिया है? Twitter, Twitter India, Twitter India की बात हो रही है। ट्विटर इंडिया के चीफ महिला पद से इस्तीफा किसने दिया है? फटाफट आंसर देंगे। उद्धव ठाकरे की सरकार है, बिल्कुल सही है मुंबई में। और कोमल मैम ने कोरोना लिख दिया है Mumbai. Sir ji I am new student, hello sir, welcome, welcome Niharika ma'am, welcome. CM Uddhav Thackeray government Bhagat Singh Koshyari, बिल्कुल सही है भावना मैम, बिल्कुल सही sir. I am okay okay okay, फटाफट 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 फटाफट। रविराज, रविराज सर ये, ये थोड़ा सही नहीं है, प्लीज इसको मत करिए, सेशन को चलने दीजिए, आपसे हमारी रिक्वेस्ट है। फटाफट रविराज सर, ठीक है। अंकित प्रजापति ये आंसर दिया है। और अगर बात करें तो ट्विटर इंडिया के महिला चीफ पद से इस्तीफा देने वाले, इस्तीफा, ठीक है, इस्तीफा देने की अगर बात करें तो महिमा कौल, जया, जया मैम, नेहा और नन ऑफ these. Answer क्या है फटाफट बताइए। ट्विटर इंडिया के वर्तमान public policy director Mahima Kaul ने इस्तीफा दे दिया है। किसने इस्तीफा दे दिया है? महिमा कौल जी ने इस्तीफा हाल ही में दे दिया है, ठीक है। किसने? लाइक ठोक दिया सर जी, ओके सोनू, बिल्कुल वेलकम, थैंक यू. फटाफट शेयर और लाइक मारते जाओ। और 100 नहीं अब 200 की बात है, 200 पहुंचाना है फटाफट। एनर्जी बढ़ती जा रही है बच्चों की, ठीक है। गुरुजी हम चाइना से आए हैं, ओके गुड गुड वेलकम, आप सभी का स्वागत है। आप कहीं से भी आइए, आप भी इंसान है और हम भी इंसान हैं, ठीक है। पीएम मोदी का बेटा ट्रंप अमेरिका वाले, नमस्कार नमस्कार नमस्कार, बहुत सही।
ओके ओके ठीक है, अगला क्वेश्चन हम लोग स्टार्ट करते हैं। अगला क्वेश्चन फटाफट, ट्विटर इंडिया के वर्तमान पब्लिक पॉलिसी डायरेक्टर महिमा कौल ने अभी हाल ही में इस्तीफा दे दिया है। विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन 2021 का विषय क्या है? अभी हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी जी ने इसको क्या किया था, एड्रेस किया था। दिनेश विश्वकर्मा जी मैंने आपका नाम लिया है, जब आपने आंसर दिया था तो मैंने आपका नाम लिया था, और अगर मिस हो गया हो तो इसके लिए मैं माफी मांगता हूं। ठीक है, फटाफट नेक्स्ट क्वेश्चन, भावना सिंह आ गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन, what is the theme of the World Sustainable Development Summit 2021? फटाफट बताइए इसकी थीम क्या है। Redefining our common future, safe and secure environment for all, toward 2030 goals, making a decade count, attending the 2030 agenda, delivering on our promise, partnership for a resilient planet, beyond 21 people planet and progress. ठीक है, ठीक है, फटाफट फटाफट अगर बात करें तो, अगर हम बात करें तो इसकी जो थीम थी वो थी रीडिफाइनिंग। क्या थी बेटा इसकी जो थीम थी वो थी रीडिफाइनिंग। क्या थी? रीडिफाइनिंग। फटाफट, सबके लिए सुरक्षित और संरक्षित पर्यावरण और हमारा साझा भविष्य। ठीक है, सो फटाफट फटाफट अगर हम बात करें तो इसका होगा redefining our common future, safe secure environment for environment for all. ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। हाल ही में कर्नाटक, हाल ही में हाल ही में हाल ही में कर्नाटक सरकार ने विजयनगर को राज्य का जिला घोषित करने के लिए आधिकारिक गजट अधिसूचना जारी की है। तो कर्नाटक सरकार ने हाल ही में विजयनगर को कौन से नंबर का जिला घोषित किया है? फटाफट आंसर देंगे कि कर्नाटक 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 सरकार ने विजयनगर को राज्य का कौन सा जिला घोषित किया है? फटाफट आंसर देंगे थर्टी फर्स्ट। प्रिंस भट्ट का आंसर आ गया है थर्टी फर्स्ट, थर्टी फर्स्ट आंसर आ गया है और प्रिंस ने आंसर थर्टी फर्स्ट, भावना मैम ने थर्टी फर्स्ट, राम्या जी ने थर्टी फर्स्ट, रोहित राजन रंजन सर ने थर्टी फर्स्ट दे दिया है, प्रिंस भट्ट जी ने भी थर्टी फर्स्ट आंसर दे दिया है, पी कविता राइट वन, ठीक है ठीक है ठीक है, इकतीस आंसर आ गया है, ठीक है, okay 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 okay, well done well done well done, बहुत बढ़िया। थर्टी फर्स्ट विजयनगर, इतनी सही क्लास चल रही है भाई, आप क्या पूछ रहे हो, आप पढ़ने आए हो तो प्लीज पढ़ो बेटा, और अगर नहीं पढ़ना सो नो प्रॉब्लम, आप हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो, आपका सम्मान हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, है ना, और अगर आप हमारा ही सम्मान खराब करोगे तो कैसे मजा आएगा। ठीक है, तो अगर हम बात करें आंसर क्या है बेटा, D, thirty first is the right answer. Vijayanagar को थर्टी फर्स्ट जिला घोषित किया गया है।
अभी हाल ही में wild life photographer of the year people's choice award for 2021 दिया गया है। Who has won the prestigious Wildlife Photographer of the Year People's Choice Award for 2021? Wildlife Photographer of the Year People's Choice Award 2021 प्रतियोगिता में पहला पुरस्कार किसे दिया है? और ये फोटो दिखा रही है, इसका नाम है बुश फायर। इस फोटो का नाम है बुश फायर। क्या नाम है बेटा? बुश फायर, ठीक है। और इसमें क्या है, आग लगी है जंगल में और एक तरफ संरक्षित क्षेत्र है, दूसरी तरफ धुएं का अंबार है, ठीक है। सो कविता जी भी आ गई हैं आंसर, थैंक यू. उन्होंने लिखा है नमस्कार गुरुजी, नमस्कार। जिनपिंग जी आपको भी नमस्कार है। और अगर हम बात करें तो इसका आंसर फटाफट दीजिए भाई। इसका आंसर रॉबर्ट इरविन आपने दे दिया है, सभी ने आंसर रॉबर्ट इरविन दे दिया है। क्या ये सही आंसर है? रॉबर्ट इरविन बिल्कुल सही आंसर है बेटा। Robert Robert Irwin is the सही answer, right answer is Robert Irwin. Robert Irwin की अगर बात करें तो इनको इस फोटो को इस फोटो को उन्होंने किससे खींचा है बेटा? इस फोटो को ड्रोन कैमरे से खींचा गया है। और अगर बात करें तो इन्हें wild life photographer of the year people choice award 2021 इसी फोटो के लिए दिया गया है। और इस फोटो का नाम है बुश फायर। क्या नाम है? बुश फायर। रॉबर्ट बिल्कुल सही है बेटा, इरविन, रॉबर्ट इरविन बिल्कुल सही है, ठीक है। निहारिका जी, शैलजा जी का आंसर बी है, बिल्कुल सही। सी जिनपिंग ने भी आंसर बी दे दिया, कोरोना वाले, बहुत बढ़िया। अभी बाबू जी आए थे, बाबू का भी आंसर सही है। मनोज सर ने भी आंसर बी दे दिया है, गायत्री मैम ने भी आंसर बी दे दिया। जिसको काट ना सके चाकू उसको काट दे बाबू। रॉबर्ट इरविन आंसर बिल्कुल सही है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। एक बार शेयर ठोक दो भाई, एक बार लाइक ठोक दो मेरे भाई। गुरुजी हिंदी में बिल्कुल सही, बिल्कुल हिंदी में मेरे भाई। हम सब भारतीय हैं और इंग्लिश के साथ हिंदी को लेके चलेंगे। इंग्लिश इसलिए नहीं छोड़ सकते क्योंकि हमें जिस बड़े पद पे बैठना है वहां पे अंग्रेजी की प्राथमिकता होती है। सो मेरे दोस्तों, किसी भी लैंग्वेज को हम कम ज्यादा नहीं आंकेंगे, जितना ज्यादा हम सीख लें वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। State Bank of India, State Bank of India SBI के आर्थिक अनुसंधान विभाग के अनुसार, अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई के आर्थिक अनुसंधान विभाग के अनुसार वित्त वर्ष 2021 की सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी को संशोधित वृद्धि दर क्या है? पहले समझ लो। अभी जो बात इन्होंने की है 2020 और 21 के लिए की है, ठीक है। इन्होंने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने पहले जो जीडीपी ग्रोथ बताई थी वो बताई थी माइनस सेवन पॉइंट फोर। कितनी बताई थी? माइनस सेवन पॉइंट फोर। लेकिन जो थर्ड क्वार्टर है, इसका जो थर्ड क्वार्टर है यानी सॉरी फोर्थ क्वार्टर है, वो फोर्थ क्वार्टर बहुत सही से परफॉर्म कर रहा है और इसीलिए इन्होंने संशोधित कर दी है। और आंसर ई, बहुत बढ़िया, मुझे लग रहा था कि मुझे समझाना पड़ेगा। भावना जी, सी जिनपिंग बिल्कुल सही आंसर, विजय सर आंसर सही है, राम्या जी आंसर सही है, सोनू सिंह सही, खुशबू बिल्कुल, खुशबू बेटा ई आंसर है, बिल्कुल सही है, ई seven point zero, seven point zero answer दे दिया है सभी ने। क्या दे दिया है? Seven point zero E is the right answer, well done. मुझे लग रहा था मुझे समझाना पड़ेगा। और से आ, माझी, माझी जी ने आंसर दे दिया 7.0 माइनस में, प्रशांत सर ने 7.0, कोरोना सर ने ट्रिपल सत्ता मारा है, तीन सत्ता दिए हैं। और Vijay Meena E answer, Alok Pal E answer, Shailaja Kumari E answer, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। बाबूजी का भी आंसर आ गया, गायत्री मैम का भी आंसर आ गया, नवीन गुलेरिया जी ई आंसर, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। सो आंसर ई है। और एसबीआई की बात करें तो एसबीआई के चेयरमैन का नाम फटाफट बताओ, दिनेश कुमार खारा। एसबीआई के चेयरमैन का नाम क्या है? दिनेश कुमार खारा है। हेडक्वार्टर कहां पे है बेटा? मुंबई। कहां पे है? मुंबई। और फाउंड कब हुआ था? 1 जुलाई 1955 को। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की अगर हम बात करें तो State Bank of India answer सात माइनस सात दशमलव जीरो है। चेयरपर्सन दिनेश कुमार खारा है। क्या नाम है? दिनेश कुमार खारा। दिनेश कुमार खारा साहब है, दिनेश कुमार खारा है। और अगर बात करें हेडक्वार्टर तो ये हेडक्वार्टर कहां पे बेटा? मुंबई में है। और 1 जुलाई 1955, 1 जुलाई 1955 में इसकी स्थापना हुई थी। और इसके लिए एक एक्ट पास हुआ था, उस एक्ट का नाम था सेबी, एसबीआई एक्ट। क्या नाम था? SBI act. और ये एक्ट पास हुआ था 1955 में और एसबीआई की स्थापना हुई। इसके पहले 1921 में, 1921 में एसबीआई को कहा जाता था इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। क्या कहा जाता था बेटा? Imperial Bank of India. Imperial Bank of India यानी इंपीरियल बैंक का नेशनलाइजेशन हुआ 1955 में। किस नाम से? State Bank of India Act के नाम से, और इसे नेशनलाइज कर दिया गया। ठीक है, अगर हम बात करें तो इसके पहले इंपीरियल बैंक के पहले 1806, 1809, 1840 और 1843, ठीक है, bank of bank of Calcutta, bank of Calcutta, और इसी का नाम बदल के रखा गया बैंक ऑफ बंगाल। ठीक है, फिर 1840 बैंक ऑफ बॉम्बे, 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 और 1843 बैंक ऑफ मद्रास। ये तीन बैंक आए थे, इन तीनों बैंकों को कहा जाता था प्रेसिडेंसी बैंक। क्या कहा जाता था? प्रेसिडेंसी बैंक। प्रेसिडेंसी बैंक, सब लोग एक बार देख लो, प्रेसिडेंसी बैंक की भी बात कर लें भाई, फटाफट प्रेसिडेंसी बैंक की बात कर लें। ये हमारा प्यारा भारत है, क्या है? ये हमारा प्यारा भारत है। और अगर हम भारत की बात करें, किसकी बात करें? भारत की बात करें तो तीन बैंक, कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास, 1806, 1809, ठीक, 1840 और 1843, ठीक है, इन तीनों बैंकों को आपस में कहा जाता था प्रेसिडेंसी बैंक। 1921 में इनको कर दिया गया मर्ज और बन गया इंपीरियल बैंक। क्या बन गया? इंपीरियल बैंक बन गया। और इसी को 1955 में, 1955 में कर दिया गया नेशनलाइज। क्या कर दिया गया बेटा? नेशनलाइज कर दिया गया। किस एक्ट के तहत? एसबीआई एक्ट के तहत। किसके तहत? एसबीआई एक्ट के तहत। और ये एक्ट आया था 1955 में। और क्या मिल गया हमें? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया मिल गया। क्या मिल गया? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया मिल गया। ठीक है, सो अगले क्वेश्चन पे अब हम लोग बढ़ सकते हैं। हेडक्वार्टर मुंबई, बिल्कुल सही है सुमित कुमार पांडे। तीन बैंकों को मर्ज होके इंपीरियल बैंक बना था, बिल्कुल सही। लकी अरोरा बी आंसर कहा है इन्होंने, 1955 सही है, बिल्कुल सही। Calcutta, Bombay and Madras into merge हो गया था, बिल्कुल सही। सी जिनपिंग हेडक्वार्टर मुंबई है, बिल्कुल सही। प्रिंस भट्ट ने लिखा है वाह, क्या लिखा है? वाह। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा।
इक्यावन का शुभ क्वेश्चन आ गया है, by many a happy accident किताब है, by many a happy accident recollection of a life, by many a happy accident recollection of a life नामक पुस्तक के लेखक, नामक पुस्तक के लेखक कौन है? नामक पुस्तक के लेखक कौन है? फटाफट बताइए भाई। खुशबू मैम बिल्कुल सही, thank you thank you thank you, welcome बेटा, thank you. Ansari साहब, फोटो बनी हुई है और मैंने किताब की फोटो लगा दी है, और ये हमारे पूर्व उपराष्ट्रपति मोहम्मद हामिद कंसारी अंसारी साहब हैं, मोहम्मद हामिद अंसारी साहब हैं, और इन्होंने ये किताब लिखी है by many a happy accident recollection of our life, ठीक है, इस किताब के लेखक हैं। बहुत बढ़िया अंसारी, बिल्कुल सही। भूपेंद्र सर का आंसर डी, बहुत बढ़िया। सहदेव जी का भी आंसर आ गया है सी, डी है बेटा, डी, सहदेव जी डी आंसर है। मोहम्मद हामिद अंसारी बिल्कुल सही है, मोहम्मद हामिद अंसारी जी जिनपिंग कोरोना वाले, बहुत बढ़िया मेरे भाई, बहुत बढ़िया। दद्दू जबरदस्त नाम, जिसको काट ना सके चाकू उसका नाम है बाबू, बहुत बढ़िया, डी, बहुत बढ़िया, मार्वलस बल्लेबाजी। अब क्वेश्चन आ गया आपके सामने, बावनवा क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, Mansa Banarasi, Who is the winner of 57 Femina Miss India 2020 competition is from which state? Mansa Banarasi को हाल ही में सत्तावनवीं film Femina Femina Miss India 2020 के अवार्ड से नवाजा गया है, ठीक है, अब नवाजा गया, ये किस राज्य से है? सबने आंख बंद करके आंसर डी लगाना शुरू कर दिया। क्या डी सही आंसर है? क्या डी सही आंसर है? प्रिंस भट्ट सर ने आंसर दे दिया है और आंसर आ गया तेलंगाना, बिल्कुल सही। और राम्या जी ने भी आंसर तेलंगाना दे दिया, रानी मैम ने भी आंसर तेलंगाना दे दिया, बाबू ने भी आंसर तेलंगाना दे दिया, सुमित ने भी आंसर तेलंगाना, सपना जी ने भी तेलंगाना दे दिया है, सी जिनपिंग ने भी तेलंगाना दे दिया है, अमेरिका ट्रंप वाले, पीएम मोदी का बेटा ट्रंप अमेरिका वाले, ए आंसर तेलंगाना, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, मार्वलस मार्वलस। प्रिया प्रियंका ने भी आंसर ए दे दिया, बहुत बड़ी, एक बार शेयर मार दो मेरे भाइयों, Telangana is the right answer, Telangana is the right answer. Telangana की तेईस वर्षीय मनसा बनारसी सत्तावनवीं film Femina sorry Femina Miss India 2020 प्रतियोगिता की विजेता चुन ली गई। इसके बाद वे इस वर्ष मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगी। मिस इंडिया 2019 सुमन राव ने मनसा को ताज पहनाया। वहीं हरियाणा की मनिका सियोकंद को मिस ग्रैंड इंडिया 2020 घोषित किया गया, जबकि यूपी की मान्या सिंह प्रतियोगिता की रनर अप रही हैं। मान्या सिंह शायद मेरे ख्याल से बनारस की हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सी जिनपिंग 2014 बिल्कुल सही। कमलेश सर ने ए आंसर, कोमल मैम का ए आंसर, बहुत सही, बहुत सही। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन ये रहा, फटाफट आंसर दीजिए। हाल ही में किस राज्य ने डीएसपी के रूप में स्प्रिंटर, जिन्हें ढींग एक्सप्रेस के नाम से बुलाया जाता है, को डीएसपी नियुक्त करने का निर्णय लिया है? फटाफट बताइए।
हाँ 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 सर, गायत्री ने राइट आंसर दिया है। Okay okay, yes Gayatri ma'am. Telangana, Telangana सही है, बिल्कुल बिल्कुल सही है, कुशीनगर की है, ठीक है, कुशीनगर की है। Okay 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 okay, Sonu Singh ने आंसर बता दिया कुशीनगर की है, बिल्कुल मोहल्ला तक पता है भाइयों को। रनर अप मान्या सिंह, बिल्कुल सही, बनारस, ठीक है, good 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 good, बहुत बढ़िया। Father of corona Ansh Ajmera, father of corona Xi Jinping, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। हिमा दास, हिमा दास आंसर आ गया, बहुत बढ़िया, हिमा दास आंसर आ गया है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने डीएसपी के रूप में स्प्रिंटर, जिन्हें ढींग एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है, हिमा दास को डीएसपी बनाने का निर्णय लिया है? असम। किसने लिया है? असम सरकार ने हाल ही में हिमा दास को डीएसपी बनाने के लिए घोषणा कर दी है, बिल्कुल ठीक है। और अगर बता दें तो यहां पे निर्णय लिया गया कि ओलंपिक, एशियाई खेल और राष्ट्रमंडल खेलों के पदक विजेताओं को राष्ट्र के विभिन्न विभागों में बतौर क्लास वन अधिकारी नियुक्ति मिलेगी। और ऐसा कहने वाले मुख्यमंत्री हैं, उनका नाम है सर्बानंद सोनोवाल, राज्यपाल प्रोफेसर जगदीश मुखी हैं। और अगर हम बात करें तो राजधानी दिसपुर है, कहां पे है? राजधानी दिसपुर है। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, आंसर सी है, आंसर सी है। असम कब दिसपुर सीएम, बिल्कुल सही बिल्कुल सही, जगदीश मुखी बिल्कुल सही है बेटा, बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन ये रहा, मनोज कुमार बारिक सही है, सी आंसर सही है, बाबूजी आंसर सी सही है, मनोज बारिक सही है आंसर, बिल्कुल सही, अजय प्रधान सी, हिमा दास बिल्कुल सही है, और सी जिनपिंग कोरोना वाले असम दिसपुर बिल्कुल सही है, बहुत सही, दिसपुर असम की राजधानी है, बहुत बढ़िया बेटा, मार्वलस। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ गया है, देखते हैं कितने लोग आंसर दे पाते हैं। उस क्रिकेटर का नाम बताइए जिन्हें आईसीसी की बल्लेबाजों की ताजा रे, टेस्ट रैंकिंग में शीर्ष स्थान मिला है। फटाफट फटाफट मेरे भाइयों आंसर देते हैं। केन विल्सन, यार Prince Bhatt I proud of you बेटा, आई प्राउड ऑफ यू, सबसे फास्ट आंसर देते हो फटाफट। Joe Root is not a right answer, Kane Wilson is the right answer, Kane Wilson is the right answer. और जो पढ़ रहा है उस पढ़ के लिए उसने उसे नहीं मिलेगी नौकरी, हद है। अरे नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, बहुत पद है, तुम लोग मेहनत करो। तुम्हें एक सीट पे बैठना मेरे भाई, एक सीट पे बैठना है, वो एक सीट तुम्हारी होनी चाहिए, बस एक सीट तुम्हारी हो जिसपे तुम्हें क्या करना है, बैठना है, बस काम खत्म। एक सीट तुम ले लो और टेंशन खत्म हो जाए, ठीक है, समझ में आई बात। तो ये एक सीट तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट है जिसपे तुम्हें बैठना है, ठीक है। सो आंसर बिल्कुल सही है और आंसर आ गया केन विल्सन डी। भावना सिंह ने आंसर दे दिया, मनोज सर ने आंसर दे दिया, कमलेश सर ने आंसर दे दिया, अजय प्रधान सर ने, आलोक पाल सर ने, कोमल मैम ने, पीएम मोदी का बेटा ट्रंप अमेरिका वाले स्टीव स्मिथ, नहीं आंसर है केन विल्सन। केन विल्सन को पहली रैंक दी गई है। और अगर हम बात करें केन विल्सन के बाद तो विराट कोहली यहां खिसक गए हैं। कौन खिसक गए हैं? विराट कोहली। आईसीसी ने बल्लेबाजों की ताजा टेस्ट रैंकिंग जारी कर दी है जिसमें भारतीय कप्तान विराट कोहली एक पायदान फिसलकर पांचवें स्थान पर पहुंच गए हैं। चेतेश्वर पुजारा भी एक पायदान नीचे गिरकर सातवें स्थान पर आ गए हैं, ठीक है।
ठीक है, डन। अगला क्वेश्चन, विश्व के सबसे बड़े स्टील निर्माता आर्सेलर आर्सेलर मित्तल के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? फटाफट फटाफट आंसर दीजिए। New Zealand, yes, Kane Wilson New Zealand के ही है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है मेरे भाई, केन विल्सन न्यूजीलैंड के ही हैं, शी जिनपिंग। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। और अगला क्वेश्चन आपके सामने आ गया है, अगला क्वेश्चन आपके सामने आ गया है। आलोक, ओके सर, मोटिवेशन के लिए thanks, thank you Alok Pal sir, thank you, thank you, thank you, thank you. आगे अगला क्वेश्चन आ गया है, विश्व के सबसे बड़े स्टील निर्माता आर्सेलर मित्तल के नए सीईओ, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर किसे नियुक्त किया गया है? अमित भाटिया, आदित्य मित्तल, प्रमोद मित्तल, सुधीर महेश्वरी या रिषद प्रेम जी। फटाफट आंसर दीजिए। D answer Sudhir Maheshwari answer दे रहे हैं, सी आंसर आ रहा है प्रमोद मित्तल आ रहा है, इसके ऊपर किसी ने आंसर दिया है प्रमोद मित्तल, मित्तल मित्तल मिला रहा है, दो मित्तल हैं भाई, आदित्य मित्तल और प्रमोद मित्तल दो लोग हैं। फटाफट आंसर देना है। बी आंसर सही आ गया है, बी आंसर सही आ गया। मोनिका कुमारी आंसर आ गया है बी, आदित्य मित्तल। कौन आंसर आ गया है? Aditya Mittal is the right answer. दुनिया के सबसे बड़े इस्पात निर्माता आर्सेलर मित्तल ने अपने अरबपति पिता और कंपनी के संस्थापक लक्ष्मी मित्तल की जगह ले ली है और इनका नाम है आदित्य मित्तल। क्या नाम है? आदित्य मित्तल। क्या है? आदित्य मित्तल। आदित्य मित्तल ने B, B is the right answer. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया Sonu Singh, B is the right answer. ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। पता नहीं गुरुजी, आंसर मैंने बता दिया मेरे भाई सी जिनपिंग, मैंने आंसर बता दिया है। दद्दू आपको आंसर बता दिया, इसका आंसर है आदित्य मित्तल। क्या है आंसर? आदित्य मित्तल है। पता नहीं गुरुजी, आंसर दे दिया मैंने, सी जिनपिंग आंसर दे दिया, Aditya Mittal is the right answer. ठीक है, हाल ही में ट्विटर, टीसीएस क्वेश्चन है भाई, टीसीएस क्वेश्चन है, टीसीएस में होगा क्या? रेफरेंस किसी क्वेश्चन का दिया जाएगा, रेफरेंस किसी क्वेश्चन का होगा और पूछा जाएगा उससे रिलेटेड कोई खबर। ठीक है, सो क्वेश्चन आ गया है, टीसीएस पैटर्न पे है। हाल ही में ट्विटर ने भारत के अनुरोध के बाद पॉलिसी उल्लंघन के लिए 500 से अधिक खातों को निलंबित कर दिया। उसी संदर्भ में हमें बताइए कि बिजनेस सूट नाम का सॉफ्टवेयर फंक्शन किस सोशल मीडिया दिग्गज के द्वारा लॉन्च किया गया है? फेसबुक, ट्विटर, वीचैट, इंस्टाग्राम। फटाफट आंसर दीजिए भाई, लाइक करते जाओ, लाइक करते जाओ मेरे भाइयों। बिल्कुल thank you Xi Jinping, thank you, thank you. B Twitter ने, नहीं नहीं नहीं, आंसर पहले क्वेश्चन समझो। हाल ही में ट्विटर ने भारत सरकार के अनुरोध के बाद पॉलिसी उल्लंघन के लिए 500 खाते निलंबित कर दिए, तो सोशल मीडिया से खबर आई। फिर उसने पूछा कि इसी संदर्भ में, यानी इसी से रिलेटेड, सोशल मीडिया से रिलेटेड एक और खबर है, क्या है वो खबर? कि बिजनेस सूट नाम का सॉफ्टवेयर फंक्शन किस सोशल मीडिया दिग्गज ने लॉन्च किया है? और आंसर अभी तक आया नहीं है भाई किसी का। मोनिका कुमारी ने फिर सही आंसर दे दिया और Facebook is the right answer. Facebook ने बिजनेस सूट नामक सॉफ्टवेयर को लॉन्च किया है। फेसबुक ने बिजनेस सूट नामक सॉफ्टवेयर को लॉन्च कर दिया है। फेसबुक ने बिजनेस सूट नामक लॉन्च।
बिजनेस सॉफ्टवेयर को लॉन्च कर दिया है। Ambar Mishra A, F B, Xi Jinping ने आंसर दे दिया, बाबू ने आंसर एफ बी दे दिया, खुशबू राणा ने आंसर ए एफ बी दे दिया, बहुत बढ़िया। रानी कुमारी जी ने डी आंसर दिया। इंस्टाग्राम, इंस्टाग्राम नहीं है बेटा सही आंसर, सही आंसर है फेसबुक। सही आंसर क्या है? Facebook. Facebook is the right answer. बहुत बढ़िया, मार्वलस भाई, इसको सौ पार करा दो बाबू, आंसर सौ पार करा दो। Mukesh sir, Gurjar, Alok Pal sir, Jinping ji, सभी से मेरी रिक्वेस्ट है इसको सौ पार करा दो, लगा दो एक बार दम मेरे भाइयों। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, wifistudy को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और अरविंद सर का जो जो सेशन चल रहा है इसको भी लाइक करना मत भूलिएगा, ठीक है। सो लगा दो दम। अगला क्वेश्चन ये रहा, बांग्लादेश को ग्रामीण क्षेत्र के लिए सुरक्षित पानी और स्वच्छता सेवाओं और स्वच्छता परियोजना के लिए विश्व बैंक ने 200 मिलियन डॉलर प्राप्त हुए हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन के संविधान पर कितने देशों द्वारा 22 जुलाई 1946 को हस्ताक्षर किए गए? क्वेश्चन बहुत पुराना है, खबर करंट की है, खबर करंट की है और क्वेश्चन बहुत पुराना है, खबर करंट की है सर। ओके सर, मैं स्टेटस ही लगा देती हूं। मैम स्टेटस मत लगाइए, बस शेयर मार दीजिए, बस शेयर मार दीजिए। शी जिनपिंग सर, कोरोना वाले, अरविंद सर की जय हो, thank you thank you thank you मेरे भाई, थैंक यू. बांग्ला बांग्लादेश खबर आई है, करंट खबर आई है, 59 59 आंसर दे दिया लोगों ने, असम आंसर दिया है। सर जी रुको अभी करता हूं आपके लिए, दोस्त लोग पकड़ के बैठाता हूं। नहीं नहीं ऐसा नहीं, जबरदस्ती मत बैठाओ यार, जबरदस्ती नहीं। दद्दू तुम ही आंसर दो, हमें नहीं उतना वो नाम फेम नहीं चाहिए, ठीक है। फटाफट फटाफट बस 59 चाइना से, okay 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 okay, Xi Jinping बिल्कुल ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो बांग्लादेश को अभी हाल ही में वर्ल्ड बैंक ने 200 मिलियन डॉलर दिए हैं, किसके लिए? स्वच्छता के लिए, ठीक है। और WHS, ठीक है, इसका कार्यक्रम है, किसका? विश्व स्वास्थ्य संगठन का कार्यक्रम है। तो विश्व स्वास्थ्य संगठन को 22 जुलाई 1946 में इकसठ देशों ने इकसठ देशों ने हस्ताक्षर किए थे। कितने देशों ने? इकसठ देशों ने हस्ताक्षर किए थे। कितने देशों ने हस्ताक्षर किए थे? इकसठ देशों ने हस्ताक्षर किए थे। कितने देशों ने हस्ताक्षर किए थे? इकसठ देशों ने। विश्व स्वास्थ्य संगठन के संविधान पर, तो आंसर बी है बेटा, आंसर क्या है? बी सही है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के संविधान पर 22 जुलाई 1946 को सभी इकसठ देशों ने हस्ताक्षर किए। इसे विज्ञान के एक लेख में ऐतिहासिक युग के रूप में वर्णित किया गया है। इसके साथ ही इस प्रकार की पहली संयुक्त राष्ट्र की विशिष्ट एजेंसी बन गई जिसमें प्रत्येक सदस्य ने एक साथ सिग्नेचर किए। एक्चुअली इसमें हुआ क्या था, 51 प्लस 10 ऐसे सिग्नेचर हुए थे, 51 प्लस 10 इक्वल टू 61 सिग्नेचर हुए थे। और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, अगर हम वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की बात करें, किसकी बात करें? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO की बात करें, तो इसके जो हेड है उनका नाम है टेड्रोस। क्या नाम है बेटा? टेड्रोस, टेड्रोस।
अधन अधनम, ठीक है। टेड्रोस साहब इसके क्या है, अध्यक्ष हैं। और अगर बात करें हेडक्वार्टर, तो हेडक्वार्टर कहां पे, जिनेवा। कहां पे बेटा, जिनेवा में है, ठीक है। वहीं वर्ल्ड बैंक की बात करें, किसकी बात करें, वर्ल्ड बैंक की बात करें, वर्ल्ड बैंक की, तो वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में है। कहां पे बेटा, वॉशिंगटन डीसी में है। चेयरमैन का नाम है डेविड मलास। क्या नाम है बेटा, डेविड मलास यहां के चेयरमैन हैं। और 19189 इसके सदस्य हैं। और नाउरू, नाउरू इसका लास्ट सदस्य है, लास्ट सदस्य है नाउरू। कौन है, 1944 में इसकी स्थापना हुई थी, 1944 में इसकी स्थापना हुई थी। इंडिया में ही रहती भैया, okay okay okay, dots trends, okay okay ठीक है। W H O W T O Geneva, बिल्कुल सही है। स्विट्जरलैंड बिल्कुल सही है, बहुत सही, बहुत बढ़िया, वेल डन, मार्वलस परफॉर्मेंस। अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, अगला क्वेश्चन ये रहा, फटाफट पढ़िए और आंसर दीजिए फटाफट। अगला क्वेश्चन ये रहा, हाल ही के अध्ययन के अनुसार गर्म तापमान के कारण ग्लेशियरों को ग्लेसरी ग्लेशियर ग्लेशियरों के पीछे हटने का कारण हिमनदों की संख्या में तेजी से वृद्धि हुई है। यानी गर्म तापमान होने के कारण ग्लेशियर पिघल रहे हैं, जिससे हिमनद यानी बर्फ की नदी में तेजी से वृद्धि हुई है। इसके बारे में तीन पॉइंट दिए गए हैं। पहला पॉइंट, ज्वालामुखी ग्लोबल वार्मिंग के लिए सबसे बड़े प्राकृतिक योगदानकर्ताओं में से एक है। जल बाष्प भी एक प्रकार की ग्रीन हाउस गैस है। फार्माफ्रॉस्ट वही होता है जहां ग्लेशियर होता है। तो इसमें से कौन सा आंसर होगा? Okay okay okay, all of the above is the right answer. Answer आ गया है भाई, डी आंसर आ गया, बहुत बढ़िया, डी आंसर आ गया है। और सर एक बार से साइन के लिए ये कुछ रुक रुक, ओके ठीक है ठीक है ठीक है कोमल मैम, ठीक है, okay. Xi Jinping D answer आ गया है, D is the right answer, well done, बहुत बढ़िया। ये सभी प्राकृतिक कारण है जिसकी वजह से ग्लेशियर पिघल रहे हैं, ये प्राकृतिक नेचुरल कारण है, ये नेचुरल रिसोर्सेज हैं, ठीक है, नेचुरल रिसोर्सेज का आंसर है डी। विश्व दलहन दिवस साल कब मनाया जाता है? विश्व दलहन विश्व दलहन दिवस हर साल कब मनाया जाता है? फटाफट आंसर दो भाई। विश्व दलहन दिवस हर साल कब मनाया जाता है? फटाफट आंसर दीजिए। विश्व दलहन दिवस हर साल कब मनाया जाता है? डी आ रहा है 10 दिसंबर, डी आंसर आ रहा है 10 दिसंबर। विश्व दलहन दिवस 10 फरवरी, 10 फरवरी को मनाया जाता है, ना कि बेटा आज मैंने पहली क्लास ली है यहाँ पे गायत्री, आज पहली क्लास ली है मैंने वाईफाई पे, ठीक है। सो 10 February, 10 February is the right answer. Rani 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 और आराध्या सभी ने 10 फरवरी सही आंसर है। आलोक पाल ए आंसर सही है, बिल्कुल सही। और 10 फरवरी आराध्या सिंह ने आंसर, निहारिका मैम ने भी दे दिया है वन के फिफ्टी एट के वन, ठीक है, okay okay okay, done done done, बहुत बढ़िया। तो अगर हम बात करें फटाफट तो 10 February is the right answer. और 10 फरवरी सर क्लास डेली होती है? नहीं सी जिनपिंग साहब, सॉरी मोदी जी, मेरी क्लास डेली यहां पे नहीं है, मेरी क्लास डेली होती है लेट्स क्रैक बैंक एग्जाम पर, ठीक है। सो अभी मैंने नया नया ज्वाइन किया है यहाँ पे, लेकिन अब यहाँ पे मैं वीकली आऊंगा, आपके लिए पूरे current affairs ले आऊंगा। गुरुजी अब रोज आऊंगा चाइना से। यस जी जिनपिंग सी, आपका स्वागत है, वेलकम वेलकम गुरुजी, ठीक है, well done well done. Okay, तो 10 February is the right answer. दालों के पोषण मूल्यों के बारे में जागरूकता प्रदान करने के लिए हर साल 10 फरवरी को विश्व दलहन दिवस मनाया जाता है, ठीक है। So world pulses day celebrated on 10 February. इस वर्ष की थीम है लव पल्स स्वस्थ आहार और ग्रह के लिए, ठीक है। लव पल्स स्वस्थ आहार और ग्रह के लिए इसकी थीम है और इसको पहली बार 2019 में 10 फरवरी को विश्व दलहन दिवस के रूप में अपनाया था संयुक्त राष्ट्र महासभा ने। और इसमें यह प्रस्ताव लेके आने वाले देश का नाम था बुर्किना फासो, जो अफ्रीकन कंट्री है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन ये रहा, निम्नलिखित में से किस देश को नवीनतम ब्लूमबर्ग इनोवेशन इंडेक्स में पहली रैंक मिली है? सो इनमें से फटाफट फटाफट गुरुजी मेरा फुल नाम लिया करो, सी जिनपिंग कोरोना वाले, ओके सी जिनपिंग कोरोना वाले, ठीक है, ओके ओके दद्दू बिल्कुल सही है, आपका नाम हम फुल लेंगे, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन आ गया आपके सामने, फटाफट आंसर दीजिए भाई, फटाफट आंसर दीजिए। निम्नलिखित में से किस देश को नवीनतम ब्लूमबर्ग इनोवेशन इंडेक्स में पहली रैंक मिली है? Which among the following country, which among the following country got the first rank in the latest Bloomberg innovation index? So फटाफट आंसर देंगे, पहली रैंक किसको मिली है, पहली रैंक किसको मिली है, फटाफट बताइए भाई, फटाफट बताइए, ठीक है। तो पहली रैंक यहां पे मिल गई है दक्षिण कोरिया को, फर्स्ट रैंक मिली है दक्षिण कोरिया को, फर्स्ट रैंक मिली है। C is the right answer, बिल्कुल सही। और पहला सी आंसर आया है किसका? सी जिनपिंग कोरोना वाले सर का पहला आंसर है। फिर खुशबू मैम है, फिर अंशुल मिश्रा है सी, सी जिनपिंग कोरोना वाले C, Rohit Ranjan C, Bhavna Singh Germany, Germany नहीं बेटा सी है, ठीक है, सी जिनपिंग कोरोना वाले, बिल्कुल ठीक है, ठीक है। अनिल यादव जी सी, प्रिंस भट्ट ने भी सी आंसर दे दिया, तो सही है सी आंसर। तो बता दें फटाफट, दक्षिण कोरिया, साउथ कोरिया को पहली रैंक मिली है। सिंगापुर, सिंगापुर की बात करें, सिंगापुर को यहां पे दूसरे नंबर पे रखा गया है। Switzerland, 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 Switzerland को यहां पे रखा गया है थर्ड रैंक पे, और जर्मनी को यहां पे दिया गया है चौथी, जर्मनी को यहां पे चौथी रैंक दी गई है। और पिछले साल 2020 में, 2020 में जर्मनी नंबर एक पे था, बिल्कुल सही, जर्मनी नंबर एक पे था, लेकिन इस साल साउथ कोरिया को नंबर एक पे रख दिया गया है। किसको? साउथ कोरिया को नंबर एक पे रख दिया गया है। और फिर अगला क्वेश्चन अंग्रेजी में, क्योंकि बड़ा था तो इसके लिए मैं माफी मांगूंगा, अंग्रेजी में ही है, ठीक है। कैपिटल सियोल है, बिल्कुल सही है बेटा, सी जिनपिंग कोरोना वाले आंसर बिल्कुल सही है।
ठीक है, खुशबू राणा, खुशबू राणा, ओके ओके ठीक है, सियोल है, सियोल है, बिल्कुल सियोल है। Which of the following statement is not correct about the Hope Probe Mars mission? Hope Probe Mars mission हाल ही में चर्चा में था। होप प्रोब मार्स मिशन हाल ही में चर्चा में था और इसका पहला पॉइंट है it is the first Mars mission of Iran. तो इन्होंने पूछा कौन सा गलत है इसमें। The main objective is collect information about the geological structure of the Mars land. Okay sir, Bloomberg index क्या होता है बेटा? ब्लूमबर्ग एक ऑर्गेनाइजेशन है जो एक सूचकांक जारी करता है और उस ये नाम है। जैसे अगर मान लो हम बात करें तो जैसे आपने सुना होगा एचडीआई ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, यानी यहाँ पे ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की बात करेंगे। ऐसे ही ब्लूमबर्ग इंडेक्स में इकोनॉमिक्स के बारे में बात होती है और उसका नाम आया है, ठीक है, ठीक। So it is its main objective to collect information about the geological structure of the Mars land, यानी इसका मुख्य उद्देश्य है कि जो मार्स है, जो मंगल है, वहां से जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर्स के बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना। तो इसका आंसर क्या होगा फटाफट बताओ भाई, इसका आंसर होगा क्या, फटाफट बताइए। सबसे पहले तो ये समझ लो होप प्रोब मिशन कहां का है, यूएई का है। कहां का है? यूएई का है। कहां का है बेटा? यूएई, यूनाइटेड अरब अमीरात का है। और अगर बात करें तो ये संयुक्त राज्य, संयुक्त अरब अमीरात, अमेरिका, रूस, चीन, यूरोपीय संघ और भारत के बाद मंगल ग्रह की कक्षा में पहुंचने वाला पांचवां देश बन गया है। और देखो मैंने किसका नाम लिया, सबसे पहले मैंने लिया है अमेरिका यानी यूएसए का। किसका नाम लिया? यूएसए का नाम लिया। कहां के हैं ये सभी डांस, कहां के हैं? अभी सही हो गया होगा, अभी सही हो गया होगा, अभी सही आ रहा होगा भाई, अब सही आ रहा होगा, नेट आ रहा है, ठीक है, नेट आ रहा है मेरे भाई, नेट आ रहा है। एक सेकेंड, देखिए स्टार्ट हो गया, ठीक है। बाबू जुपिटर पर पानी खोजो, स्टार्ट हो गया मेरे भाई, मैं आ गया हूं, फिर से आ गया हूं और क्लास स्टार्ट हो गई है, ठीक है। नेट की प्रॉब्लम थी, तो अगर हम बात करें फिर से, हम लोग अगर बात करें तो हम लोग आ गए हैं और फटाफट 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 फिर से क्लास स्टार्ट करते हैं, फटाफट फटाफट। सर बफरिंग नहीं हो रहा है सर, ओके। अब हम लोग आ गए हैं फिर से, मैंने नेट कनेक्ट कर दिया है दूसरे कनेक्शन से। तो अगर हम बात करें असम का, हम लोग बात कर रहे थे असम के बारे में, मैं कुछ बातें बता दूं आपको असम के बारे में, सुन लीजिए। सबसे पहले असम की राजधानी दिसपुर है। लेक जो फेमस है वो है चांदुबी लेक।
और छानपाला लेक, हॉफोंग लेक, सोनभील लेक, ये असम की मुख्य जो लेक है वो है। फोक डांस की बात करें, बिहू डांस और झूमर डांस कहाँ का है बेटा? असम का है। वर्ल्ड हेरिटेज साइट दो है, बहुत इंपॉर्टेंट है, काजीरंगा नेशनल पार्क जो कि ब्रह्मपुत्र नदी के तट पर बसा हुआ है, और मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो भूटान के बॉर्डर पे है। सो फटाफट फटाफट फिर से आ गए हम लोग, फिर से शेयर मार दीजिए। I am sorry बेटा, इंटरनेट ने सब बेकार कर दिया। ठीक है, फिर से शेयर मारिए, हम लोग आ गए हैं। ठीक है, आ गया है, आ गया क्वेश्चन, अगला आ गया है। और अगला क्वेश्चन है आरबीआई से। किससे है अगला क्वेश्चन? आरबीआई से है। Reserve Bank of India has released the annual report of Ombudsman Scheme for the year 20, 2019-20. Banking Ombudsman Scheme is introduced under which section of Banking Regulation Act 1949? तो यहां पे आंसर देना शुरू कर दिया है सभी ने। एक बार शेयर मार दो, अपने अपने ग्रुप पे बता दो कि क्लास स्टार्ट हो गई। अच्छा ओके प्रोडक्शन सर, मैं धीरे बोलता हूं। भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने वर्ष 2019-20 के लिए लोकपाल योजनाओं की वार्षिक रिपोर्ट जारी की है। ठीक है, बैंकिंग लोकपाल योजना बैंकिंग विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास की किस अनुच्छेद के तहत आता है? सिंपल समझ लो एक लाइन में, बैंकिंग ओम्बुड्समैन, बैंकिंग लोकपाल किस सेक्शन के तहत आता है? तो इसका आंसर होगा डी, बिल्कुल सही answer, D is the right answer, D is the right answer. और अगर हम बात करें तो डी बिल्कुल सही आंसर है। बैंकिंग ओम्बुड्समैन और केवाईसी, बैंकिंग ओम्बुड्समैन और केवाईसी ये दोनों ही बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949, 1949 के 35 ए आर्टिकल के तहत है, 35 ए के तहत इनको डिस्क्राइब किया गया है। बैंकिंग लोकपाल का मुख्य उद्देश्य क्या है? अगर आपको बैंक के द्वारा दी जाने वाली सेवाओं में कोई त्रुटि पाई जाती है तो आप बैंक के बाद, अगर बैंक आपकी बात नहीं सुनता है तो आप बैंकिंग लोकपाल के पास अपनी शिकायत को लेके जा सकते हैं। ठीक है, और आपके पास एक साल का समय होगा कि आप बैंकिंग लोकपाल के पास अपनी शिकायत को पहुंचा दें। अगर यहां पे बैंक बैंकिंग ऑम्बुड्समैन, अगर यहां पे बैंकिंग ऑम्बुड्समैन, अगर यहां पे बैंक की गलती मिलती है, किसकी? बैंक की गलती मिलती है, तो बैंकिंग लोकपाल के पास अधिकार है कि वो 20 लाख, 20 लाख रुपए तक का, 20 लाख रुपए तक का क्या सुना सकता है बेटा? मुआवजा घोषित कर सकता है। क्या घोषित कर सकता है? मुआवजा। और अगर आपके क्वेश्चन में पूछ ले, कोई पूछ ले कि मानसिक शोषण यानी क्रेडिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और मानसिक शोषण यानी मेंटल एनॉय, मानसिक मेंटल अनॉय, ठीक है, एनॉय, अगर मानसिक शोषण और मेंटल अनॉय के केस में कितना पैसा दे सकता है तो आंसर होगा एक लाख। क्या होगा? एक लाख। इस समय भारत में कितने लोकपाल काम कर रहे हैं? बीस लोकपाल काम कर रहे हैं। और अगर बात करें तो कितने ऑफिस हैं? बाईस ऑफिस हैं। कितने ऑफिस हैं बेटा? बाईस ऑफिस हैं बैंकिंग बैंकिंग ऑम्बुड्समैन के। ठीक है, Young Hilton committee, Young Hilton committee नहीं है, हिल्टन यंग कमिटी है। क्या है बेटा? हिल्टन यंग कमिटी है। और हिल्टन यंग कमिटी की रिकमेंडेशन पे ही आरबीआई की क्या हुई थी? स्थापना हुई थी। और स्थापना कब हुई थी? 1 अप्रैल 1935। कब हुई थी बेटा? 1 अप्रैल 1935। और आरबीआई का हैप्पी बर्थडे यानी नेशनलाइजेशन, आरबीआई का हैप्पी बर्थडे यानी नेशनलाइजेशन कब किया गया था? 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास, 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को किया गया था। और 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को ही आरबीआई भारत सरकार का बैंक बन गया था। ठीक है, ओके, वेल डन, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन आ गया है, a memorandum of understanding, a memorandum of understanding was signed, a memorandum of understanding was signed between the Meghalaya police and which bank of implementation of the e challan with the jurisdiction of the Shillong traffic police. यानी अगर हम बात करें, क्वेश्चन बहुत सरल है, memorandum of understanding MOU was signed between a Meghalaya police and which bank. तो हाल ही में ये मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हुआ है किसके साथ? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ। किसके साथ साइन हुआ है? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ। किसके साथ साइन हुआ है? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ। और अगर मेघालय की बात करें तो मेघालय की राजधानी का नाम है शिलोंग, वहां की लेक है उमीमा, उमियम, उमियम लेक है, और रिवर है कपोली, कौन सी है? कोपिली, कोपिली रिवर है। फेस्टिवल त्योहार वहां के कौन से हैं बेटा? नोंगक्रेम डांस, वहां का डांस है, वंगराला फेस्टिवल है, और अहिया वहां का त्योहार है। नेशनल पार्क बला बल्पाक्रम, बल्पाक्रम नेशनल पार्क है, और नोक्रेक, नोक्रेक नेशनल पार्क है। ठीक है, SBI is the right answer, well done, बहुत बढ़िया, SBI is the right answer, बिल्कुल सही है। State Bank of India, State Bank of India उसका सही आंसर है। इसी के साथ यहां पे आज की क्लास अब हम लोग खत्म करेंगे। तो थैंक यू वेरी मच, आप सभी को मेरा इस्तकबाल, धन्यवाद। आप सबसे मैं फिर मिलूंगा और जैसे ही यहां क्लास लगेगी आपके पास इंफॉर्मेशन पहुंच जाएगी। सो सभी का, सोनू, गायत्री मैम, पीएम मोदी का बेटा ट्रंप, अमेरिका वाले, सी जिनपिंग कोरोना वाले, मोहित बाबूजी, सभी को मेरी तरफ से थैंक यू वेरी मच। अब यहाँ पे मैं क्लास खत्म कर रहा हूं। So this is the last last question of the day, और अब हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। अगर आपको मजा आया हो तो एक बार थम्स अप लगा दो भाई। जिसे काट ना सके चाकू उसे कहते हैं बाबू। थैंक यू. एक बार अंगूठा लगा दो अगर मजा आ गया हो तो, एक बार अंगूठा लगा दो, एक बार अंगूठा लगा दो अगर मजा आ गया हो। सभी लोग, सभी लोग जाते जाते एक बार मेरा नाम बोल दो सर। जिसे काट ना सके चाकू उसे कहते हैं बाबू, बाबू नाम है हमारा। ठीक है, so well done, well done all, thank you very much from my heart, from my heart, thank you, thank you very much. Okay, so मैं आपके लिए अवेलेबल रहूंगा अनअकैडमी के इस प्लेटफॉर्म पे। और बाय बाय, जय हिंद, जय भारत, सभी को वेलकम, आ, मेरी तरफ से भी वेलकम है। और अंशुल मिश्रा सर आप लोग आए, बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस किया, बस ज्यादा से ज्यादा शेयर कर देना मेरे भाई। Good bye Gayatri ma'am, good bye. और Mohit Sharma thank you very much. और सभी को सी जिनपिंग कोरोना वाले sir, okay sir, thank you very much. So अब हम लोग मिलते हैं ब्रेक के बाद। और Alok Pal thank you sir ji, thank you. और निहारिका कनौजिया कर दिया sir ji, thank you. Niharika Kanodia ma'am ने थम्स अप भी लगा दिया है। नेक्स्ट क्लास प्रिंस भट्ट, जैसे ही क्लास होगी वाईफाई पे हम आपको इन्फॉर्म करेंगे, और आपके बिना तो हम जी ही नहीं सकते क्योंकि आप हमारे बच्चे हो, जिंदगी के दस साल हमारे बच्चों के साथ ही गुजर गए पढ़ाते पढ़ाते। सो थैंक यू ऑल, मिलते हैं ब्रेक के बाद। Thank you very much, okay, thank you, thank you.